हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है संभव सीरीज के अंदर भौतिक भूगोल के अध्याय श्रृंखला छह के अंतर्गत। और आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं पृथ्वी की आंतरिक भाग की संरचना के बारे में। देखिए दोस्तों, जब हम इस पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं जो कि UPSC wallah बुक सीरीज का एक अनन्य भाग है और भौतिक भूगोल का एक बेहद ही महत्वपूर्ण अंश है। यहाँ पे इस चैप्टर के ऊपर दोस्तों हम जिस आ, आ, मुख्य पदेन विषयों के ऊपर बात करने वाले हैं, इस के अंतर्गत वो रहने वाला है आपके पास में पृथ्वी की आंतरिक संरचना, उसके उपरांत भूपर्पटी, मेंटल, कोर की बेसिक जानकारी, इनके बीच का एक असांतत्य होता है, डिसकंटिन्यूटीज होती हैं, उनके बारे में पता हो, रासायनिक संगठन जो है हर एक लेयर का है, पृथ्वी के आंतरिक लेयर का, वह पता हो, प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष क्या स्रोत मिलते हैं जिनके माध्यम से हम पृथ्वी के आंतरिक भागों की जानकारी प्राप्त कर पाते हैं। तदुपरांत भूकंप का क्या योगदान है, भूकंपीय तरंगों की प्रकृति के बारे में और उनके छाया क्षेत्र की विवेचना करेंगे। फिर हम भूकंप मापन, विपरण कारण, महत्व के उपरांत क्लास के आंतरिक संरचना के महत्व पृथ्वी की और इसके निष्कर्ष की बात करने वाले हैं। सो दोस्तों, मैं बता देना चाहता हूं आपको कि मेजरली जनरली हम लोग भूपर्पटी पढ़ते हैं, फिर मेंटल पढ़ते हैं, फिर क्रोड पढ़ते हैं। ये तीनों ही, चाहे आपका भूपर्पटी है जिसको हम लोग यहाँ पे क्रस्ट कहते हैं, फिर मेंटल है, फिर कोर है, इन तीनों को ही दो भागों में विभाजित किया जाता है, ऊपरी और निचला क्रस्ट, ऊपरी और निचला मेंटल, बाह्य व आंतरिक क्रोड। इनके बीच में असंतताएं देखने को मिलती हैं, जैसे कि कॉनरेड है, फिर क्रस्ट और मेंटल के बीच मोहरविक है, ऊपरी और निचले मेंटल के बीच में रैपिटी है, इसके उपरांत आपके गुटनबर्ग मेंटल और क्रोड के बीच में है, और बाह्य व आंतरिक क्रोड के बीच में लेहमन असंबद्धता डिसकंटिन्यूटी देखने को मिलेगी। इनकी गहराई के ऊपर भी कई बार प्रश्न बने हैं, जिसको भी हम लोग क्लास के उपरांत जानकारी लेने की पूर्ण चेष्टा करने वाले हैं दोस्तों। अब <clears throat> यहाँ पे हमारे जो इनिशिएटिव्स हैं उसके बारे में मैं पहले ही बता दूं आपको कि जो हमारे डेली करंट अफेयर्स हैं, वीकली करंट अफेयर्स की क्विज हैं, मंथली करंट अफेयर्स के सीरीज हैं, वो भी आपको इसी यूट्यूब चैनल पे दिए जा रहे हैं। और साथ ही साथ अब UPSC की फ्री तैयारी के लिए ये संभव सीरीज भी चलाई जा रही है। इस क्लास का कंटेंट है वह पूरा आपको इस टेलीग्राम हैंडल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम हैंडल जो है उसका शीर्षक मैं I guess already आपको दे चुका हूँ, जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू। इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप उस टेलीग्राम सत्र को ज्वाइन कर पाइएगा दोस्तों। सो, पहले हेडिंग लगा लीजिए सभी के सभी। आपकी क्लास का हेडिंग क्या है दोस्तों? पृथ्वी की आंतरिक संरचना, है ना। और यहाँ पे जीएस पेपर वन के अंतर्गत भूगोल में हम इसका अध्ययन करने की कोशिश करेंगे और ये आपका जो है मेजर डायग्राम जो है रहने वाला है, ठीक है। अब इस जानकारी को लेने से पहले मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा।
सो दोस्तों, इस जानकारी को लेने से पहले मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है वो बहुत ही जटिल है, काफी रहस्यमयी है आपके पास में। तो हम लगातार कई सारे अन्वेषण के माध्यम से प्रत्यक्ष परोक्ष तरीकों से जानने की कोशिश करते रहे हैं कि पृथ्वी के आंतरिक भाग का संगठन क्या है, संरचना क्या है, क्या-क्या प्रक्रियाएं जो हैं इसकी पड़ताल के अंतर्गत जो है हम लगातार कोशिश करते रहे हैं। अब इस आंतरिक संरचना को जानने के लिए कई प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष स्रोत हैं जो आज की क्लास में हम जानकारी लेंगे, और उसमें से एक महत्वपूर्ण स्रोत है आपका भूकंपीय तरंगे, जिसको हम लोग कह सकते हैं आपके पास में अर्थक्वेक वेव्स। तो जो भूकंपीय तरंगे या सीस्मिक वेव्स है, इन सीस्मिक वेव्स का भी कहीं न कहीं हमें पृथ्वी के आंतरिक संरचना की जानकारी को समझने में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। जैसे क्रस्ट, मेंटल और कोर, इन तीनों के बीच में विभेद करने के लिए तरंगों का जो नेचर है, इसकी जो रीडिंग्स है वह महत्वपूर्ण रोल यहाँ पे दोस्तों अदा करती हैं। एंड गोज विदाउट सेइंग, यहाँ पे हम सबसे पहली और सबसे बाह्य लेवल पे अगर जानकारी लें तो वह कौन सी लेयर थी आपके पास में कि सर हमारे पास में जो ये अर्थ है, जो अर्थ है इसके अंदर अभी हमने पहले डायग्राम में क्या पढ़ा था, सबसे बाहर तो क्या है आपकी भूपर्पटी है जिसे क्रस्ट कहा है सर हमने। उसके बाद में क्या है दोस्तों, मेंटल है, क्या है, मेंटल है। उसके बाद में क्या है दोस्तों, कोर है। और ये तीनों ही क्रस्ट, मेंटल और कोर वापस जो है दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। तो मेंटल को अपने पास में जो है, अपने क्रस्ट को हिंदी में भूपर्पटी लिखा जाता है दोस्तों। ये पृथ्वी की सबसे बाहरी परत है और जो ओवरऑल हमारे पृथ्वी का इतना सा भार है ना, इतना द्रव्यमान है, उसका सबसे बाह्य हिस्सा होने के कारण ये कहा जा सकता है कि हमारे द्रव्यमान का, पृथ्वी के भार का एक परसेंट के आसपास में, तो टोटल वन परसेंट है। इसी पे ही सारे महासागर हैं, सारे महाद्वीप जो हैं वो उपस्थित हैं और महासागरीय और महाद्वीपीय क्रस्ट के अंदर इसे आगे और सतही तौर पे लिथोस्फीयर पे, स्थल मंडल पे विभाजित किया जा सकता है। अब दोस्तों यहां आपको मैं कह सकता हूं कि जब इस भूपर्पटी को मैं महासागरीय और महाद्वीपीय दो अलग-अलग भागों में विभक्त कर सकता हूं, तो बाहर वाली जो है आपके पास में महासागरीय परत जो है जिसपे सारे महासागर है, वो परत थोड़ी सी पतली है, ज्यादा नहीं, मात्र पांच किलोमीटर की जो है इसकी आपको थिकनेस, मोटाई देखने को मिलती है। अपितु महाद्वीपीय क्रस्ट है वो थोड़ी मोटी है, तीस किलोमीटर के आसपास में है, और पर्वतीय क्षेत्र में जैसे हिमालय क्षेत्र में तो ये सत्तर किलोमीटर की मोटाई तक भी देखने को मिल जाएगी दोस्तों हमें।
जनरली इनका जो निर्माण होता है वह बसाल्ट से बनी होती हैं और सिलिकॉन और ऑक्सीजन जैसे भी अन्य खनिज इसकी संगठन संरचना का महत्वपूर्ण भाग बनाते हैं। तदुपरांत यहाँ पे हम लोग एक और महत्वपूर्ण जानकारी लेने की कोशिश करेंगे इसी भूपर्पटी, इसी क्रस्ट के बारे में। देखिए, जो हमारा क्रस्ट है overall goes without saying sir, इस पे कहीं ना कहीं है ना, ये कुछ इस तरीके से, तो ये है हमारा क्रस्ट जिसे भूपर्पटी कहा जाता है, और इसी क्रस्ट, इसी भूपर्पटी पे सतह पे क्या देखने को मिलेगा हमें? महासागर भी देखने को मिल रहा है, यस और नो। तो यहाँ पे आपके ओशियंस हैं, यहाँ पे आपके कॉन्टिनेंट्स, महाद्वीप हैं दोस्तों, ठीक है। सो और जो ओशियन वाले क्षेत्र के अंदर इसकी जो परत की मोटाई है वह थोड़ी सी कम देखने को मिलती है, जबकि जो कॉन्टिनेंट्स हैं वहाँ पे इसकी जो ओवरऑल मोटाई है, इसकी जो ओवरऑल लंबाई है, चौड़ाई है, वो थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो जो क्रस्ट है, ऊपरी क्रस्ट है, जो लिथोस्फीयर है, वह महासागरीय और महाद्वीपीय भूपर्पटी में विभक्त किया जा सकता है दोस्तों। पहला बता दूँ कि जो ये हमारा महाद्वीपीय कॉन्टिनेंटल जो क्रस्ट रहेगा जिसपे हम लोग हैं, यह ग्रेनाइट का बना होता है और इसका घनत्व लगभग, इसकी जो घनत्व है, इसका जो डेंसिटी है, है ना, वो कितना है दोस्तों आपके पास में? इसका घनत्व 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में। मतलब अगर मैं एक ऐसा एरिया लूं, है ना, एक घन सेंटीमीटर क्यूब, है ना, इस एक घन सेंटीमीटर क्यूब के अंदर जो है इसका भार क्या होगा आपके पास में, एक सेंटीमीटर बाई एक सेंटीमीटर लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, तो लगभग आपका भार होगा, इसका औसत भार 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। जबकि मैं महासागर की बात करूँगा तो महासागर किससे बना होता है दोस्तों? बसाल्ट चट्टानों से। तो ये ग्रेनाइट भी क्या है? चट्टान है। बसाल्ट भी क्या है? चट्टान है दोस्तों आपके पास में। इसका घनत्व ज्यादा है। इस बार अगर मैं ये एक सेंटीमीटर लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई के हिसाब से देखूँगा तो घनत्व क्या है मेरे पास में? तो घनत्व यहाँ थोड़ा सा ज्यादा है, मतलब महासागरीय प्लेट थोड़ी सी क्या हो गई आपके पास में, भारी है, हैवी है, घनत्व ज्यादा है, ठीक है ना। ये दोनों ही लावा से बनी होती है। किससे बनी होती है दोस्तों आपके पास में? ये दोनों ही लावा से बनी होती हैं। पर ये याद रखना कि महासागरीय प्लेट जो है इसका निर्माण तो मिड ओशनिक रिज या मध्य महासागरीय कटक के आसपास में होता है, और इसका जो है ये कहीं न कहीं इसका मध्य निर्माण होता है। निर्माण कहाँ हो रहा है? मध्य महासागरीय कटक के आसपास में। और नष्ट कहाँ हो रही है? नष्ट हो रही है सबडक्शन जोन के आसपास में। सबडक्शन जोन कौन से? जहाँ महासागरीय प्लेट और महाद्वीपीय प्लेटें टकराती हैं, ओशियनिक प्लेट कॉन्टिनेंटल प्लेट टकराती है। जहाँ दो प्लेटें टकराती हैं, भारी प्लेट नीचे डूब जाती हैं, जहाँ वो नीचे डूब जाती है उसको सबडक्शन जोन कहा जाता है। सो महासागरीय प्लेट लगातार मिड ओशनिक रिज पे कटक पे बनती हैं, लगातार सबडक्शन जोन पे नष्ट होती रहती है। ठीक है, याद रखेंगे। तो पूरे के पूरे पृथ्वी के ऊपर अगर मैं, जैसे मेरे पास में ग्लोब है यहाँ पे स्टूडियो में, यस देखिए <clears throat> इस पूरी पृथ्वी पे अगर देखने को मिलेगा ना, सारे महाद्वीप है, महासागर है, पर सबसे पुराना भूभाग जो है ना वो आपको महाद्वीप देखने को मिलेंगे। चट्टानों की अगर मैं आयु अगर कैलकुलेट करूँगा ना, तो जो ये महाद्वीप जो हैं, कॉन्टिनेंट्स जो हैं, इन महाद्वीपों की अगर मैं आयु कैलकुलेट करूँगा चट्टानों की तो वो ज्यादा पुरानी है, जबकि मैं महासागरों की आयु कैलकुलेट करूँगा उसके चट्टानों की, तो वो थोड़ी सी मेरे को रिलेटिवली न्यूअर, यंगर देखने को मिलेगी। तो गुरुजी ऐसा क्यों है? क्योंकि मिड ओशनिक रिज से बनती है लगातार लावा से, और लगातार यह कहीं ना कहीं सबडक्शन जोन में नष्ट होती रहती है। तो जो ये लगातार बन रही है, लगातार नष्ट हो रही है, वह तो रिलेटिवली यंगर होगी, आयु में कम होगी, कुछ ही सालों पहले की बनी हुई होगी, कुछ हजारों लाखों वर्ष पहले की बनी होगी। जबकि मैं महाद्वीपीय ग्रेनाइट से बने हुए कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की बात करूँ, भूपर्पटी की बात करूँ, तो वह घनत्व में कम, ग्रेनाइट से बना हुआ और बहुत ही करोड़ों अरबों सालों पहले का होगा। ठीक है, तो याद रखेंगे महासागर और महाद्वीपों में ज्यादा ओल्डर कौन सा होगा? तो महाद्वीपीय चट्टाने हैं, वो ज्यादा ओल्डर, ज्यादा पुरानी दिखाई देने वाली है मित्रों आपको। तदुपरांत मैं स्थल मंडल पे आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। स्थल मंडल जिसे हम लिथोस्फेयर भी लिखते हैं, क्या लिखते हैं दोस्तों? लिथोस्फेयर भी लिखा जाता है। तो जो ये हमारा लिथोस्फेयर है या ये हमारा स्थल मंडल है दोस्तों, इस स्थल मंडल की संरचना के बारे में है ना, जहाँ पे हम बैठे हैं अभी की तारीख में, वो टोटल ही भाग क्या है? स्थल मंडल है। मतलब भूपर्पटी और मेंटल का जो ऊपरी भाग है इसे स्थल मंडल कहा जाता है। लगभग इसकी मोटाई कुछ एरिया में 10 किलोमीटर तो कुछ एरिया में 200 किलोमीटर भी देखने को मिल सकती है। भूमिका देखी जाए तो हमारी पृथ्वी जो है, देखने को आपको लग रही होगी कि सर एक पूरा का पूरा चट्टान का टुकड़ा है, पर ऐसा नहीं। हमारी पृथ्वी लगातार अलग अलग टेक्टोनिक, अलग अलग टेक्टोनिक जो है, टेक्टोनिक प्लेटों का अलग अलग जो है यहाँ पे कई लार्ज कई स्मॉल प्लेट्स है। इन टेक्टोनिक या विवर्तनिकी प्लेटों से बेसिकली पूरी पृथ्वी का लिथोस्फीयर बना हुआ है दोस्तों। तो बता देता हूं आपको कि पृथ्वी पे लगातार गतिशीलता पाई जाती है। हम प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ेंगे अगले चैप्टर्स में, जहां हम देखेंगे कि यही जो लिथोस्फीयर स्थल मंडल की जो छोटी छोटी प्लेटें हैं, बड़ी बड़ी प्लेटें आपस में टकरा के एक दूसरे से नजदीक में टकरा रही है, एक दूसरे से दूर जा रही है। तो अभिसारी अपसारी प्लेट बाउंड्रीज के द्वारा कई महासागर कई महाद्वीप जो हैं लगातार अपनी स्थिति बदल रहे। तो जहां आपको भारत दिख रहा है, भारत शुरुआत से वहीं थोड़ी था। जहां आपको अफ्रीका दिख रहा है या ऑस्ट्रेलिया दिख रहा है, जहां आपको यूएसए दिख रहा है, वो शुरुआत में वहां नहीं था, आज वहां पहुंचा है लगातार विस्थापन के माध्यम से। इनको हम टेक्टोनिक्स कहते हैं। मतलब पृथ्वी की सतह में लगातार परिवर्तन होता है, जिसकी सहायता से, जिन विवर्तनिकी घटनाओं की सहायता से लगातार महासागर और महाद्वीपों का वितरण पृथ्वी की सतह पे बदलता रहता है। यहाँ पे उष्मा का स्रोत क्या है सर आपके पास में? अब आप कहेंगे सर कि इसमें एक हीट का, एक उष्मा का भी स्रोत है। तो याद करो जब भी महासा कोई भी बड़ा सा ग्रह शुरुआत में बनता है तो हर ग्रह के शुरुआत के अंदर कुछ ऊर्जा होती है जो कि ग्रह निर्माण की ऊर्जा होती है। तो ये जो ग्रह निर्माण की प्रारंभिक ऊर्जा है पृथ्वी के अंदर कोर के आसपास में अभी भी बची हुई है दोस्तों। दूसरा, पृथ्वी में लगातार जो हमारा मेंटल वाला हिस्सा है, 200 किलोमीटर से नीचे वाला हिस्सा है, वहां पे हमें रेडियोधर्मी पदार्थ यूरेनियम और थोरियम देखने को मिलते हैं। यूरेनियम और थोरियम के लगातार विघटन के माध्यम से, इन तत्वों के विघटन के डीके के माध्यम से भी उष्मा ऊर्जा हीट रिलीज होती रहती है। अतएव यह लिथोस्फीयर यहां से उष्मा प्राप्त करके इन टेक्टोनिक प्लेटों को, विवर्तनिकी प्लेटों को लगातार मूव करता रहता है और इस मूवमेंट के कारण ही कई भूवैज्ञानिक प्रक्रियाएं और घटनाएं घटित होती हैं। भूकंप, ज्वालामुखी, महाद्वीप, महासागर, ये सारे के सारे पर्वत श्रृंखलाएं, है ना, ये इसी का ही तो कहीं ना कहीं जो है आपका एक आ, आ, प्रसार है, राइट। अब इसके उपरांत अगर हम जानकारी लेने की चेष्टा करें तो अब एक और नई सी चीज मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहता हूं। लिथोस्फीयर से भी अगर आप थोड़ा सा नीचे चले जाएंगे तो इस एरिया में हमें देखने को मिल रहा है मेंटल। क्या देखने को मिल रहा है? अब जो है आपके पास में मेंटल, इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख लो, लिखो सभी, साथ साथ में लिखते हुए चलो, साथ साथ में लिखते हुए चलो सभी। जो मेंटल है, इस मेंटल को हमें अच्छे से समझना है। सबसे पहले तो है मेंटल का आप समझो विस्तार, कि सर इसका विस्तार कहां से कहां तक है। दूसरा, मेंटल के विस्तार के अलावा जो चीज आप जानकारी लो वह उसके आयतन व द्रव्यमान की जानकारी लो। उसका आयतन समझो, उसका द्रव्यमान समझो। आयतन व द्रव्यमान के उपरांत हम बात करेंगे जो मेन मुद्दा है हमारी क्लास का, वह है इसकी संरचना, क्योंकि इसकी संरचना पे प्रश्न पूछे गए हैं पहले भी। तदुपरांत हम यहाँ पे जो है यह भी जानकारी लेंगे कि यहाँ पे कौन-कौन से तत्व हैं, कितने प्रतिशत में पाए जाते हैं। तो तत्वों का प्रतिशत, इसी के ऊपर जो है आपके पास में मुख्य मुख्य प्रश्न बनते हैं। ठीक है, चलो आओ इसको थोड़ा सा अच्छे से जानकारी लेते हैं फिर, है ना। अब यहाँ पे आप समझिएगा कि इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। तो पृथ्वी की सतह में ऊपर का 35 किलोमीटर का जो एरिया है वह एरिया हमने ऑलरेडी कह दिया भूपर्पटी है। उससे नीचे का एरिया जो है तो लगभग आप आ गए हैं 35 किलोमीटर से नीचे, और गहराई में जाते रहिए, पृथ्वी की गहराई में 2900 किलोमीटर तक इसका विस्तार देखने को मिलेगा। इसका आयतन अगर देखा जाए, जो हमारी टोटल पृथ्वी है, देखो ये शुरुआत में ही मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे कह दिया कि सर शुरुआत का तो ये हो गया आपका क्रस्ट, है ना, ये हो गया क्रस्ट, है ना, फिर ये हो गया आपका मेंटल और ये हो गया आपका कोर। तो भैया लगभग आपके पास में ये इतना सा जो बड़ा हिस्सा है ना, पृथ्वी की टोटल इस बॉल का, इस ग्लोब के द्रव्यमान का 83% कितना है, आयतन का कितना भाग है आपके पास में, 83% आयतन है, जिसको हम वॉल्यूम कहते हैं, ठीक है ना। भार का कितना हो गया, पृथ्वी का टोटल भार है ना, उसका 67% जो है मास भी, भार भी इसी के पास में है। तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना में मेंटल का ही सबसे ज्यादा आयतन व सबसे ज्यादा द्रव्यमान होता है। ये बना हुआ किससे होता है? जनरली यहाँ पे मैग्नीशियम की चट्टानें और सिलिकेट ऑक्साइड्स होते हैं। क्या होती हैं आपकी? मैग्नीशियम, मैग्नीशियम की चट्टानें मुख्यतः इसी रीजन में पाई जाती है। फिर मैग्नीशियम सिलिकेट की चट्टानें होती है। क्या होती है आपके पास में? मैग्नीशियम ऑक्साइड्स लिख लो तो और ज्यादा बेहतर है, ऑक्साइड। अब जो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड वाला जो है आपके पास में, इसमें आपके पास में जैसे ओलिवाइन है, गार्नेट है, पायरोक्सिन है, यह कुछ इसमें से आप लिख पाएंगे।
ये चट्टानों के प्रकार हैं जो मुख्य रूप से यहाँ पे होंगे, है ना, ओलिवाइन और एक और लिख लो यहाँ पे गार्नेट, ठीक है। तो यहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्साइड और सिलिकेट चट्टानें मिलती हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखिए एलिवाइन की चट्टानें हैं, गार्नेट चट्टानें हैं, पाइराइट की चट्टानें हैं, ये यहाँ सबसे ज्यादा होगी। अगर तत्व के हिसाब से कहूं इस मेंटल के अंदर सबसे ज्यादा क्या देखने को मिलेगा तो सर ऑक्सीजन है। क्या है आपके पास में? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के उपरांत जो है आपके पास में नंबर टू पे है आपका मैग्नीशियम। क्या है आपका? मैग्नीशियम। फिर है आपका लास्ट में है सिलिकॉन, क्योंकि हमने कहा सिलिकेट की चट्टानें हैं तो यहाँ पे है सिलिकॉन। सबसे ज्यादा उपस्थिति जो रहेगी हमारे ऑक्सीजन की है, और ऑक्सीजन यहाँ पे लगभग आपको 45% के आसपास में देखने को मिल जाएगा, है ना। फिर है आपके, अ, सिलिकॉन जो है वह 21% के आसपास में है, और मैग्नीशियम भी अगर देखा जाए तो लगभग एक चौथाई हिस्सा है, लगभग 23% के आसपास में यहाँ पे यह देखने को मिल जाएगा। तो तत्वों का प्रतिशत समझ में आया आपको अच्छे से? हम्म, <clears throat> हम सीधा एग्जाम स्पेसिफिक पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, दैट्स इट। अगर आप एग्जाम स्पेसिफिक पढ़ेंगे ना तो ही बेसिकली जो है मान के चलिएगा कि अच्छा रहेगा, अदरवाइज मेरे ख्याल से मैं मानता हूं किताबें बहुत है, नोट्स और वो याद हो, यह कोशिश करो। अगला फिर हेडिंग लगाओ, इसी मेंटल के अंदर लगाओ कि जो हमारे मेंटल हैं इसकी भी अलग-अलग परतें हो सकती हैं। तो मेंटल की परतें तो क्या-क्या होती हैं दोस्तों, कमेंट करके बताओ। देखो मेरे को मेंटल की परतें क्या-क्या होती हैं। जो हमारा मेंटल है इसमें मेजरली जो ऊपर वाला भाग है इसको दुर्बल मंडल कहा जाता है, एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। तो यहाँ पे आप लिख पाएंगे दो मुख्य हैं, उसमें से पहला प्रधान आप लिखिए यहाँ पे दुर्बलता मंडल, जिसको हम लोग अंग्रेजी में एस्थेनोस्फीयर भी लिखते हैं। क्या लिखते हैं दोस्तों? एस्थेनोस्फीयर। अब इस एस्थेनोस्फीयर के नीचे वाला जो एरिया रहेगा जनरली इसको हम लोग कहते हैं लोअर मेंटल या फिर आंतरिक मेंटल।
मेंटल शुरू कहाँ से हो रहा था सर आपके पास में? लगभग 35 किलोमीटर, पर आप थोड़ा सा और गहराई में जाएँगे, लगभग 80 किलोमीटर से 200 किलोमीटर की गहराई पे पाया जाएगा आपका ये वाला जोन। तो यहाँ पे 80 किलोमीटर से 200 किलोमीटर की गहराई पे पाया जाता है आपका एस्थेनोस्फीयर। स्थलमंडल के नीचे होगा, लिथोस्फीयर के नीचे होगा। यहाँ पे याद रखना ये अर्ध तरल और बहुत ही लचीला होता है, अर्ध तरल व लचीला होता है। जितनी भी हमने कहा ना कि मेजर और माइनर ओशनिक और कॉन्टिनेंटल टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, उन टेक्टोनिक प्लेट को यही मूव करने में सहायता करता है। मैग्मा का प्राइम स्रोत होता है। तो जितनी भी पिघली हुई चट्टानें हैं, जो हम लोग कहते हैं ना कि सर ये तो मैग्मा है, पिघली हुई चट्टानें हैं, तो मैग्मा का यह प्रमुख स्रोत होता है दोस्तों आपके पास में। और इसी के फलस्वरूप आप ये लिखिए प्लेट टेक्टोनिक्स हो पाती है। तो वो हम लिखेंगे कि जो प्लेट है उनकी विवर्तनिकी या टेक्टोनिक्स में, प्लेट टेक्टोनिक्स यानी इन प्लेट की मूवमेंट में सहायक होता है। प्लेट्स की मूवमेंट में एक सहायता हमें मिलती है दोस्तों। <coughs> यस सो दोस्तों हमारी प्लेट टेक्टोनिक में ये सहायक होता है। तो ओवरऑल समझ में आया कि दुर्बल मंडल का क्या काम होता है। सारी की सारी जो चट्टानें हैं वो ठोस नहीं है, चट्टानें अर्ध तरल मतलब पूरी लिक्विड भी नहीं है, जिसको हम प्लास्टिक सेमी मॉल्टन स्टेज कह सकते हैं। दूसरा मैग्मा का स्रोत है, जितना भी लावा फट के बाहर आ रहा है उस लावा में जितना भी आपके पास में आ, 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 जितने भी आपके पास में <coughs> पिघली हुई चट्टानें मैग्मा के रूप में देखने को मिलती है उसको ये कहा जाता है। अब एक इसमें मैं टेक बताऊँ आपको और <coughs> अगर समझना चाहो तो, सीखना चाहते हो कि अगर ये हमारी पृथ्वी है ना, ये हमारी पृथ्वी है, और अगर यहाँ पे पिघली हुई चट्टानें यहाँ पे है, एस्थेनोस्फीयर में है, है ना, एस्थेनोस्फीयर में अगर पिघली हुई चट्टानें हैं तो इसको अलग शब्द कहा जाएगा। और ये भी फट के पृथ्वी से कहीं न कहीं बाहर निकलती हैं, और जिसको हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं कि सर यहाँ पे तो कोई ज्वालामुखी फट चुका है, और ये ज्वालामुखी बन के जब ये यूँ बहने लगती है यहाँ पे पृथ्वी की सतह पे, तब इसे अलग शब्द कहा जाता है। कोई बताना चाहेगा कि मैं ही बताऊँ? जो, जो पृथ्वी के अंदर होती हैं तो इसको कहा जाता है मैग्मा, जब ये बाहर होती हैं तो इसे कहा जाता है लावा। बस यही फर्क होता है और कुछ नहीं है। क्या पिघली हुई चट्टान नहीं है, पर जब ये पृथ्वी के अंदर है मैग्मा बोला, जब बाहर है तो इसको लावा बोला। समझ में आई बात? और कुछ नहीं। गंगाधरी शक्तिवान है, एक बार अंदर है एक बार बाहर है। अब इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो ये प्लेट टेक्टोनिक्स में हमारे लिए सहायक होता है, सारी प्लेट्स इसी के ऊपर मूव करती हैं और आपके पास में ये कहा जा सकता है कि यह प्लेट टेक्टोनिक्स के अंतर्गत सहायक होने के बाद में मैग्मा का प्राइम स्रोत होता है। तो यहाँ पे ठीक है, तो ये है आपके दुर्बल मंडल। ये क्या है आपका? दुर्बल मंडल, जिसको हम लोग लिख सकते हैं एस्थेनोस्फीयर। एस्थेनोस्फीयर के बाद में दूसरी लेयर आती है, उसके नीचे की लेयर आती है, वो है आंतरिक या लोअर मेंटल। अब भैया इस आंतरिक या लोअर मेंटल के अंतर्गत क्या होगा? इसको हम लोग मध्य मंडल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कई पुस्तकों में इसको मध्य मंडल भी लिखते हैं। मध्य मंडल का मतलब क्या हुआ दोस्तों आपके पास में? मीजो स्फेयर भी इसको लिख देते हैं, मतलब एकदम बीच का एरिया है ये अर्थ पृथ्वी का, जो हमारे बाहरी क्रोड तक यह फैला हुआ है। तो कहां तक फैला हुआ है? इस एस्थेनोस्फीयर के नीचे से 200 किलोमीटर से लेकर 2900 मीटर तक ये फैला हुआ है। तो जो बाह्य कोर को हिंदी में क्रोड लिखा जाता है, बाह्य क्रोड तक फैला हुआ है। इसके उपरांत इसमें एक और बिंदु लिखिए कि यह ठोस होता है, भूकंपीय तरंगों की जो है यहाँ पे तेज गति होती है। तो यह ठोस है, मेंटल ठोस है, वह जो भी भूकंपीय तरंगों की तेज गति होती है। ठीक है, बस ये इतना सा लिखना था, इसके ये दो बिंदु है। तो मेंटल में कितनी परतें हैं ये समझ में आया दोस्तों आपको अच्छे से। ऊपर वाला है दुर्बल मंडल, नीचे वाला है आपका लोअर, और जो ये बाह्य क्रोड तक फैला हुआ है मतलब लगभग 200 किलोमीटर, इसके सबसे नीचे वाले पॉइंट से 2900 किलोमीटर जहां पे कोर शुरू हो जाएगा वहां तक है। पूरा ही ठोस है, सॉलिड है, ब्रिटल है दोस्तों आपके पास में, और ये भूकंपीय तरंगे जो भी सॉलिड सरफेस होती है उसमें बहुत ही जल्दी ट्रेवल कर पाती है। तो ये सारी चीजें भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अब इसके उपरांत अगला पॉइंट लिखिए। अगला पॉइंट है हमारा कोर। क्या है? कोर। तो कोर के अंतर्गत ये जो कोर वाला भाग है आपके पास में, इसका विस्तार पहले समझो। हमारा जो कोर है इसके विस्तार के लिए अगर मैं कह दूं, सो कोर का विस्तार, विस्तार कितना है दोस्तों इसका, उसके उपरांत हम बात कर लेंगे आपके पास में इसकी असांतत्व की।
जिसको हम लोग संस्कृत में, मारवाड़ी में, सिंधी में, गुजराती में क्या लिखते हैं? डिसकंटिन्यूटी। <laughs> डिसकंटिन्यूटी। इसके विस्तार की अगर मैं बात कर दूं, ऑब्वियसली 2900 किलोमीटर की डेप्थ से शुरू होगा और पृथ्वी के केंद्र तक यह फैला होगा। पृथ्वी का केंद्र कहां तक है? 6371 किलोमीटर। तो लगभग ये कितना है? आ, 2900 किलोमीटर से लेकर के शुरू हो चुका है और पृथ्वी के केंद्र यानी 6371 किलोमीटर की गहराई तक यह जो है फैला हुआ है आपके पास में टोटल। तो जो ये बाहर वाला एरिया है ना, इसको कहा जाए, ये हो गया क्रस्ट, ये हो गया मेंटल, और ये 2900 से शुरू होकर के 6371 के आसपास तक फैला हुआ है। कुछ किताबों में 71 की जगह 74 भी दे रखा है, पर उसे डरना नहीं है। अब याद रखना है कि ये यहाँ पे बीच में एक असांतत्य है। असांतत्य मतलब मेंटल से जैसे ही आप कोर में एंटर करेंगे तो घनत्व अलग है आपके पास में, और घनत्व परिवर्तन हो रहा है आपके पास में। मेंटल का घनत्व लगभग 5.5 सेंटीमीटर, आ, आ, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, जबकि जैसे इस कोर में आउटर कोर की तरफ आप पहुंच जाएंगे तो वहां पे 10 ग्राम्स के आसपास में पहुंच जाएगा। तो इस कारण इस असांतत्य के साथ साथ में आपको एक महत्वपूर्ण बिंदु लिखना होगा, वो है कि ये मेंटल और कोर की सीमा के आसपास में देखने को मिलेगा। तो जो हमारा मेंटल कोर की सीमा पर एक असांतत्य देखने को मिलता है और इस असांतत्य को कहा जाता है विचर्ट गुटनबर्ग असांतत्य। कहा क्या कहा जाता है? विचर्ट। ये साइंटिस्ट थे, इन लोगों ने इस असांतत्य, इस घनत्व अंतर के बारे में बात की थी, है ना। इसके कारण इसको गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी भी कहा जाता है। तो मेंटल और कोर के बीच में, मेंटल और कोर के बीच में कौन सी डिसकंटिन्यूटी होती है दोस्तों आपके पास में? गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, गुटनबर्ग असांतत्य होता है। असांतत्य मतलब यहाँ का घनत्व अलग है, यहाँ का घनत्व अलग है। वह रेखा जो इस घनत्व के अंतर को बहुत ही पारदर्शी तरीके से प्रतिबिंबित कर पाती हैं, इसको हम लोग गुटनबर्ग असांतत्य कहते हैं। यह याद रखना कि यहां पे क्या हो रहा है आपका, लिख लीजिए साथ साथ में, घनत्व परिवर्तन हो रहा है। घनत्व परिवर्तन कितने से कितना हो रहा है? 5.5 से लेकर के 10 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। सो जो ऊपर मेंटल वाले एरिया के अंदर 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब था, उससे बदल करके ये पहुंच चुका है 10 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के आसपास में। और अब यहां पे क्या होगा, जब घनत्व अंतर है तो भूकंपीय तरंगों की गति जो है वह भी अच्छी खासी देखने को मिलेगी। यहां पे तो लगभग ये कहा जा सकता है, लगभग लगभग एग्जैक्ट फिगर नहीं है, तेरह पॉइंट छह किलोमीटर पर सेकेंड पर सेकेंड के आसपास में देखने को मिलेगा। Are we clear till this? तो ये हो गया आपका कोर वाला भाग। अब इसके आगे हम लोग बढ़ने की कोशिश करते हैं दोस्तों और कुछ और जानकारी लें, जैसे कि आपके पास में density of the core, core का जो घनत्व है वो आपको जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि हमारे पृथ्वी का जो कोर है आपके पास में, जैसे जैसे हम कोर की तरफ जाते जाते हैं कोर का घनत्व, मतलब आप घनत्व जो है लगातार बढ़ता जाता है, क्योंकि जैसे जैसे अंदर की तरफ जाओगे तो लिखो आप लोग घनत्व बढ़ता जाता है। अब इसके अलावा घनत्व अगर बढ़ रहा है तो कितना बढ़ रहा है, तो आगे जाकर के बारह और तेरह तक पहुंच जाता है। कितना है आपके पास में, बारह फिर तेरह, अंततः पृथ्वी के कोर तक तेरह पॉइंट छह ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब तक पहुंच जाता है। तो सोचने की कोशिश करो, घनत्व बहुत ही ज्यादा है आपके पास में, पर घनत्व बढ़ने के बावजूद भी यहां पे पृथ्वी के आयतन का आयतन और पृथ्वी के भार, जिसको हम लोग द्रव्यमान भी कहते हैं, तो आयतन का तो ओवरऑल देखा जाए तो सोलह परसेंट ही है। कितना है आपके पास में आयतन, तो पृथ्वी का सोलह परसेंट ही है टोटल आयतन का, और पृथ्वी के भार का लगभग बत्तीस परसेंट भार जो है वह इस कोर के अंतर्गत है। तो अब घनत्व समझ में आया कि कम आयतन होते हुए भी भार लगभग थर्टी टू परसेंट है। समझने की कोशिश कर रहे हो? तो अब यहां पे कोर की परतों को थोड़ा सा और अच्छे से विस्तारित तरीके से हम लोग समझते हैं दोस्तों, है ना। तो अब की हेडिंग क्या है आपकी, अगली हेडिंग क्या है कि कोर की परतें। कोर की जो परतें हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आ चुके हैं उसके ऊपर भी पहले ही आपके पास में। कोर की जो परतें हैं, मतलब हम जो कहते हैं आपके पास में कि सर एक तो है इनर कोर, एक है आउटर कोर। यह है आंतरिक कोर और यह है बाह्य कोर। आंतरिक बाह्य कोर जो है आपके पास में, पहले उसके बारे में पॉइंटर्स लिख लो आप लोग। बाह्य कोर के बारे में लिखो। जो हमारा बाह्य कोर है दोस्तों, यह 2900 से लेकर के 5100 किलोमीटर तक है। कितना है? गहराई बता दी हमने कि सर 2900 से लेकर के 5100 किलोमीटर तक ये फैला हुआ है और यह टोटल तरल अवस्था में है, मतलब लिक्विड है। यहाँ पे ज्यादातर जो है सारी की सारी चट्टानें पिघली हुई है। है क्या आपके पास में? इसमें है निकल और लोह। क्या है आपके पास में? इसमें है आपका कौन से तत्व ज्यादा हैं? निकल व लोह तत्व है। इसको नीफे से भी प्रतिबिंबित किया जाता है, इंगित किया जाता है। फिर आ जाता है आपका आंतरिक कोर, है ना, ये जो अंदर वाला भाग है जिसको हम लोग लिखते हैं आंतरिक कोर। अब ये जो आंतरिक कोर वाला भाग है ना दोस्तों आपके पास में, यह 5100 से शुरू होगा और पृथ्वी के केंद्र तक जाएगा। तो 5100 से लेकर के लिखो यह 5100 किलोमीटर से 6371 किलोमीटर तक पाया जाएगा, है ना, पृथ्वी के केंद्र तक यही है। दूसरा यह क्या होगा भैया? ठोस अवस्था में। क्या है आपके पास में यह? सॉलिड। तो इनर कोर कैसा है? इनर कोर टोटली सॉलिड अवस्था में। कैसी अवस्था में है दोस्तों आपके पास में यह? सॉलिड अवस्था में। और आउटर कोर कैसी अवस्था में है? तो जो आउटर कोर है हमारा वह तो क्या है टोटल आपके पास में? लिक्विड अवस्था में है। वो कैसा है? लिक्विड अवस्था में है, है ना। तो इनर कोर और आउटर कोर के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब ये जो लगभग है आपके पास में 80% जो है इसमें लोहा पाया जा रहा है और बाकी का है इसमें निकल। तो इसमें आप एक और पॉइंट लिख पाएंगे दोस्तों कि इसमें 80% लोह फेरस है, है ना, और बाकी जो है आपके पास में निकल से बना हुआ है। अतएव इसको भी हम लोग नीफे से ही इंगित कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई आपकी कोर की परतें और इनका नेचर के आंतरिक सॉलिड है, आउटर जो है लिक्विड है। अब इनकी परतों को जानने के उपरांत हम थोड़ा सा इसकी संरचना के बारे में बात करते हैं कि जो हमारा कोर है कोर जो है इसकी संरचना की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, लिखिए साथ साथ में कोर की संरचना। तो मित्रों हमारे कोर की संरचना के अंतर्गत सबसे पहला बिंदु मैं ये कहूँगा कि हमारा कोर देखो अभी ज्यादा से ज्यादा किससे बना हुआ है, निकल और फेरस से बना हुआ है। किससे बना हुआ है आपके पास में? निकल और फेरस से मुख्य रूप से बना हुआ है। आंतरिक कोर जो है वह ठोस है, उच्च घनत्व का है, लोह उसमें ज्यादा देखने को मिला अस्सी परसेंट था, जबकि आपका बाह्य कोर तरल अवस्था का है और हल्के जो है तत्व यहाँ पे उसमें साथ में मिश्रित रहेंगे। तो यहाँ पे आउटर कोर जो है वह लिक्विड अवस्था के अंतर्गत है और इनर कोर जो है वह सॉलिड अवस्था के अंतर्गत है। दोनों ही निकल और फेरस से बने हैं, दोनों ही निकल और फेरस से बने हैं, पर यहाँ पे 80% जो है वह फेरस है, 80% लोह तत्व ज्यादा देखने को मिल रहा है। तदुपरांत हम यहाँ पे बात करेंगे आउटर कोर की। आउटर कोर के बारे में हमको कुछ संरचनात्मक चीजें और पता होनी चाहिए कि जो हमारा आउटर कोर है, यह आउटर कोर में लिखो ये बिंदु, आउटर कोर या बाह्य कोर में ये बिंदु लिखो। सर जो हमारा बाह्य कोर है ये उनतीस सौ से इक्यावन सौ तक तो फैला हुआ है ये, इसके साथ साथ में लोह और निकल से बना हुआ है। यह कुछ हल्के तत्व होने के कारण इसके साथ में निकल और फेरस में, इस कारण ये क्या है आपका लिक्विड तरल अवस्था के अंतर्गत है। पर याद रखना कि यहां से यहां जो भू, आपकी भूकंपीय तरंगे होती है उसमें होती है, एक होती है secondary waves, S waves, S waves नहीं गुजरती हैं, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है आपको। और अगर देखा जाए आपके पास में क्योंकि ये लिक्विड है तो डायनेमो सिद्धांत से हमने लास्ट वाले चैप्टर पढ़ा था कि डायनेमो सिद्धांत से चुंबकीय क्षेत्र ये उत्पन्न करेगा। ठीक है, उसके पीछे रीजन आपको पता ही होगा। उसके पीछे रीजन क्या बताया था हमने कि जब भी जैसे हमारा आउटर कोर है ये, इस आउटर कोर के अंदर जो पिघली हुई चट्टानें हैं है ना। और पिघला हुआ भी क्या, कौन सा द्रव्य है आपके पास में? निकल और फेरस है, जो कि तरल अवस्था में। तो ये तरल अवस्था में है और ये लगातार क्या कर रहा है, हमारी पृथ्वी क्या कर रही है, अपने अक्ष के ऊपर पश्चिम से पूर्व की तरफ रोटेट कर रही है। तो इस घूर्णन के कारण डायनेमो इफेक्ट जनरेट होता है और इस डायनेमो इफेक्ट के फलस्वरूप हमें इसके अंदर विद्युत तरंगे देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती हैं? विद्युत तरंगे देखने को मिलती हैं। और ये जो विद्युत तरंगे हैं ये आगे जाकर के यही इलेक्ट्रिक <coughs> करंट जो हैं वह मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करते हैं, है ना। तो इसके फलस्वरूप ही तो हमें इसके चारों तरफ क्या देखने को मिल रहा था कि सर नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, है ना, एक प्रॉपर जो है इसके चारों तरफ हमें विद्युत चुंबकीय प्रभाव देखने को मिला। लास्ट वाला चैप्टर पढ़ा था मेरे साथ में। सो आउटर कोर के अंदर ये चीज याद रखना कि सेकेंडरी वेव्स नहीं निकलेगी, सेकेंडरी वेव्स प्राइमरी वेव्स हम अभी भूकंप में पढ़ेंगे। दूसरा याद रखना कि यह भूचुंबकत्व उत्पन्न करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण भाग है पृथ्वी का, ठीक है ना। इसी के कारण पूरा भूचुंबकत्व उत्पन्न होता है। अब आंतरिक कोर भी जो है आपके पास में दोस्तों कम नहीं है। आंतरिक कोर जो है, इनर कोर जो है इक्यावन सौ से लेकर के तिरसठ सौ इकहत्तर किलोमीटर तक है। अस्सी परसेंट लोहा है आपके पास में, ठोस है। पर जो हमारा आंतरिक कोर होगा, यहाँ पे जो हमारा ये आंतरिक कोर है, इस आंतरिक कोर में आप एक और महत्वपूर्ण बिंदु लिख सकते हैं, जैसे बाह्य कोर में लिखेंगे कि एस वेव कैन नॉट ट्रेवल, यहाँ पे लिखेंगे हमारे इस आउटर, ये इनर कोर की हम बात लिख रहे हैं आपके पास में कि हमारे आउटर कोर जो है यहाँ पे डायनेमो सिद्धांत के कारण, है ना, आउटर कोर तो है आपका वह इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर ही रहा था। अब इनर कोर की हम लिख रहे हैं कि यहाँ पे प्राइमरी तरंगे जो हैं वह ठोस से गुजरती, क्योंकि ये ठोस है तो यहाँ से प्राइमरी वेव्स जो हैं वह गुजर पाती हैं, वह इससे पास हो पाती हैं। घनत्व लगभग बारह से तेरह के आसपास में इस एरिया का देखने को मिल जाएगा आपके पास में, ठीक है। सो ओवरऑल इनका महत्व तो आप लोग समझ ही चुके होंगे कि कैसे यहाँ पे डायनेमो सिद्धांत वगैरह कार्य कर रहा है, ये हमने पिछली क्लास के अंतर्गत भी अच्छे से सीखा है, वह समझा है। तदुपरांत दोस्तों एक और पॉइंट यहाँ पे साथ साथ में लिखने की कोशिश करेंगे। वो पॉइंट है आपके पास में कि पृथ्वी के अंतर्गत अलग अलग आंतरिक भागों में असांतत्य पाया जाता है। जैसे कि यहां से, ठीक है। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कहां से कहां की बात की जा रही है, ठीक है। कि सर सबसे बाहर है आपका क्रस्ट, फिर है आपका मेंटल, फिर है आपका कोर। कैसे पता चला कि यहां से यहां आ गए? तो हमने कहा सर यहां पे अलग ही केमिकल कंपोजिशन है, संरचना अलग है, विस्तार अलग है, यहां का घनत्व अलग है, फिर यहां से यहां पे भी घनत्व अलग रहने वाला है। तो असांतत्य क्या हो सकता है इसकी बातचीत हम लोग यहां पे कर लेते हैं। सबसे पहले असांतत्य लिखेंगे, जिसको हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं डिसकंटिन्यूटी। क्या होता है असांतत्य व डिसकंटिन्यूटी? तो दोस्तों असांतत्य या डिसकंटिन्यूटी आपका ट्रांजिशन जोन है, परतों के बीच का संक्रमण क्षेत्र है। तो इसकी सबसे पहले आप लिख डालेंगे परिभाषा, ठीक है, ट्रांजिशन या संक्रमण क्षेत्र है। टोटल कितनी है आपके पास में? तो याद रखना कि पांच आपको अलग-अलग असांतत्य देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। सबसे पहले जैसे कि आपका अपर और लोअर क्रस्ट के बीच में है कॉनराड, तो क्रस्ट के भी दो भाग हमने पढ़े थे, अपर और लोअर क्रस्ट। तो यहां पे है आपकी कॉनराड डिसकंटिन्यूटी। कॉनराड जो है वो कहाँ है आपके? ऊपरी व निचले क्रस्ट या भूपर्पटी के बीच में होती है, है ना। दो परतों के मध्य का संक्रमण क्षेत्र, यह है डिसकंटिन्यूटी है, कॉनराड डिसकंटिन्यूटी। अब इसके उपरांत हम लोग लिखेंगे, कॉनराड के बाद में आगे जाएंगे ना तो मोहो की बात करेंगे। तो जो लोअर क्रस्ट है आपका, लोअर क्रस्ट और मेंटल का ऊपर वाला भाग है ना, यहां पे है आपका मोहो, यह है आपका निचला क्रस्ट या भूपर्पटी व ऊपरी मेंटल के मध्य, ये यहाँ पे, राइट। तो इसको लिख दो यहाँ पे मोहरविक या फिर मोहो डिसकंटिन्यूटी इसको कहा जाता है, ठीक है। ये हो गया है आपका लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल के बीच में। अब दोस्तों हम लोग बात करने की कोशिश कर रहे हैं, ये जो मेंटल वाला एरिया है, इस मेंटल वाले एरिया का ये ऊपर वाला हो गया अपर, नीचे वाला हो गया आपका लोअर मेंटल। यहाँ पे भी आप लोग को पता हो ये आउटर कोर और फिर ये इनर कोर, इनर कोर, ठीक है, इनर सी लिख देते हैं, इनर कोर समझ में आ जाएगा आप लोगों को। सो मोस्ट आपके पास में मोहरोविक सेकंड लिख लिया होगा आपने। फिर है रैपिटी, अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच में क्या है आपकी रैपिटी डिसकंटिन्यूटी है। ये है अपर मेंटल और लोअर मेंटल, इसके बीच में है यहाँ पे रैपिटी, रैपिटी। तो ये जो आर लिख रहा हूं ये रैपिटी है, ये किसके बीच में देखने को मिलेगी आपको, ऊपरी मेंटल व निचले के मध्य का संक्रमण ट्रांजिशन जोन होगा। इस रैपिटी के आगे जाएंगे जो गुटनबर्ग हमने लिखा था कि मेंटल और कोर के बीच में, मेंटल और कोर के बीच में क्या है आपका गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी देखने को मिलेगा आपको। क्या है यहाँ पे गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी। गुटनबर्ग को हम लोग जी से लिख देंगे, यहां पे लिखेंगे जी गुटनबर्ग। यह आपके निचले मेंटल व बाह्य कोर के बीच में। Last but not the least, inner और आउटर कोर के बीच में भी जो एक असांतत्य होगा जिसको हम लोग कहेंगे लेहमन। क्या कहा जाएगा आपके पास में? लेहमन। लास्ट में मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि ये इनर और आउटर कोर के बीच में भी एक असांतत्य होता है, इसे कहा जाता है लेहमन असांतत्य, जिसको मैं एल से लिख दे रहा हूं यहाँ पे। बाह्य व आंतरिक कोर के मध्य का ये ट्रांजिशन जोन होगा। तो ओवरऑल ये समझ में आया आपको? जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दो, असांतत्य क्या है? परतों के बीच का संक्रमण क्षेत्र। क्यों हम इसको नोटिस कर पाते हैं? क्योंकि घनत्व में अंतर होता है, केमिकल कंपोजिशन में अंतर होता है। जिस वैज्ञानिक ने यहाँ पे अंतर को पता किया था, जैसे ये कॉनराड है तो अपर और लोअर क्रस्ट के बीच का कॉनराड असांतत्य हो गया। जैसे यहाँ पे लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल के बीच का मोहरविक ने पता किया था, तो ये मोहो डिसकंटिन्यूटी, मोहो असांतत्य होगा। यहाँ पे आ, फिर अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच में आ, आप अगर देखने की कोशिश करेंगे रैपिटी हो गया। लोअर मेंटल और बाह्य कोर, ये आउटर कोर को अगर देखेंगे तो गुटनबर्ग हो गया। फिर आउटर और इनर कोर के बीच में हो गया लेहमन। ये याद रख सकते हैं। This five can always be remembered. अच्छे से लिखा है आप लोगों ने कॉपी के अंतर्गत। बस इस चीज को याद रखना है, याद रखना कि हमारे इस के ऊपर कई सारे क्वेश्चन बने हुए हैं कि कौन सी लेयर के बीच में कौन सा असांतत्य पाया जाता है दोस्तों, ये याद रख सकते हैं। अब इसके संरचना के अलावा पृथ्वी के अंतर्गत जो है संरचना रासायनिक संगठन के आधार पर भी दी जाती है आपके पास में। तो इसकी मैं हेडिंग ये लगा सकता हूं, जो रासायनिक संगठन है जो आपके पास में लिखते हुए चलो, रासायनिक संगठन के आधार पर पृथ्वी की संरचना। तो आ, इसके आधार पर पृथ्वी की संरचना कैसे हो सकती है दोस्तों, उसका थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे जो है अंडरस्टैंडिंग पैदा कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि जब हम अर्थ की Internal Structure देख रहे थे तो बार बार एक वर्ड आता है सियाल, सीमा और निफे। सियाल, सीमा, निफे। तो जो ये सियाल परत है वो कौन सी परत है आपके पास में? सबसे ऊपर वाली परत है।
सिलिका एंड एल्यूमिनियम, सियाल इसको कहा जाता है, सियाल परत। तदुपरांत आती हैं आपकी सियाल और सीमा, सिलिका, मैग्नीशियम, सीमा। अब ये सीमा क्या हो गया भैया आपके पास में, ये भी एक परत का ही नाम है। फिर लास्ट में निकल और फेरस से बना हुआ कोर, जिसको कि नीफे कहते हैं। क्या कहते हैं? नीके, नीफे। तो यह तीन परतें भी, सियाल, सीमा, नीफे परतें भी जो हैं केमिकल कंपोजिशन के आधार पे देखी जा सकती हैं पृथ्वी की। सबसे पहले अगर हमें यहाँ पे सियाल की अगर बात करना चाहूंगा दोस्तों आपके पास में, तो सियाल जो है वह किससे बनी होगी? हमने कहा सर सबसे ऊपर वाली है, तो मैं कहता हूं सर यह ग्रेनाइट से बनी है। किससे बनी है? ग्रेनाइट से बनी हुई होगी। इसके उपरांत अगर एक और चीज मैं यहाँ पे लिख लूं, सिलिका और एल्यूमिनियम सामग्री ज्यादा है यहाँ पे, क्या है आपकी नाम में ही है सियाल, सिलिका व एल्यूमिनियम। यहां का अगर मैं घनत्व लिख दूं, घनत्व डेंसिटी जो है यहाँ पे सबसे कम होगी, क्योंकि सबसे ऊपर सबसे हल्के तत्व होंगे, तो लगभग 1.9, कितना है दोस्तों? 1.9 सेंटीमीटर, अ, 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 न, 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 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तदुपरांत है हमारी सीमा लेयर। सीमा लेयर जो है सिलिका और मैग्नीशियम सामग्री से बनी होगी। किससे बनी है आपकी? सामग्री से बनी हुई है। दूसरा इसका घनत्व तो थोड़ा सा ज्यादा होगा। कितना ज्यादा होगा? 2.9 अपर एरिया में और 4.7 जो है लोअर एरिया में। तो इसमें लिखेंगे ठीक है। तदुपरांत लास्ट में है नीफे। नीफे किसे? निकल और लोह से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? राइट। इसके उपरांत इसका घनत्व, घनत्व सबसे नीचे है, सबसे भारी तत्व सबसे नीचे होते हैं, तो घनत्व लगभग 11, लगभग जो है 11 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के आसपास में आपको इसका घनत्व देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब ये तो हो गया पृथ्वी की संरचना के बारे में बात। अब हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना के ऊपर जो जो अभी तक हमने पढ़ा है, लिखा है, इसको थोड़ा सा और बेहतरी से जानकारी लेने की कोशिश करें। बिल्कुल कोशिश कर सकते हैं गुरुदेव। तो यहाँ पे मैं इस बार आपका हेडिंग लगाने वाला हूं दोस्तों, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में जो जानकारी है उसके क्या स्रोत है, है ना। तो हमारे पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जो जानकारी के जो स्रोत हैं, जो हमारे आ, आ, जिसको मैं कह सकता हूं सोर्सेस है, वो सोर्सेस दो प्रकृति के हैं। या तो वह सोर्स, वह स्रोत प्रत्यक्ष है या अप्रत्यक्ष होंगे आपके पास में, प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष। अब जब ये स्रोत आपके प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष दो श्रेणी के अंतर्गत विभाजित किए जाते हैं, तो प्रत्यक्ष स्रोत कौन सा है? आप और मैं जाकर के पृथ्वी की गहराई तक कहां तक जा पाए? तो सर मानव तो सर क्या कह सकता है आपके पास में, जैसे या तो कुछ गहराई तक जो क्या कर सकता है, ड्रिलिंग कर सकता है। क्या कर सकता है? ड्रिलिंग कर सकता है। और क्या कर लेंगे दोस्तों हम लोग ड्रिलिंग के अलावा और क्या कर लेंगे सर? इस ड्रिलिंग के अलावा जिस चीज पे हम लोगों का फोकस हो सकता है, ठीक है, गहराई में हम लोगों ने या तो ड्रिलिंग करके अंदर से जो केमिकल कंपोजिशन पता किया कौन सा केमिकल है, या फिर कर लिया हमने जो है खनन। खनन डीप माइंस होती हैं आपके पास में 5-10 किलोमीटर के गहराई तक भी माइंस होती हैं, खनन है, खदानें हैं। इसके अलावा कई बार हम लोग जो है बहुत ही ज्यादा जो है प्रायद्वीप पेनिनसुलर एरिया के अंदर ड्रिलिंग करते हैं, जैसे कि इंटीग्रेटेड ओशन ड्रिलिंग हो गया, डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट्स हो गए, है ना। कोयला कोला प्रायद्वीप जो है रशिया के पास में, उन लोगों ने 10-15 किलोमीटर 20 किलोमीटर के आसपास में जो है ड्रिलिंग किया है ना। यहाँ पे भी इन्होंने ड्रिलिंग करके पृथ्वी के अंदर की गहराई के अंदर केमिकल कंपोजिशन पता किया। पर सर कितना खोद पाए हम? अगर गहराई देखे 6371 किलोमीटर पे पृथ्वी का केंद्र आता है, और तुम कितना खोद पा रहे हो? ज्यादा से ज्यादा 20 किलोमीटर मैक्सिमम डेप्थ तक हम लोग पहुंच पाए हैं। और वहां पहुंचते पहुंचते ही पूरे पृथ्वी के चारों तरफ का नहीं, एक एरिया का हमें पता चल पाया है, और वो भी पूरा ज्ञान नहीं है।
अब इसमें भाग दो तो एक बार, 6371 में अगर मैं 20 का भाग देता हूं तो शायद एक परसेंट भी बराबर नहीं, 0.1% से भी कम एरिया हमको पृथ्वी के बारे में प्रत्यक्ष स्रोत मिल पाते हैं। तो दोस्तों क्या प्रत्यक्ष स्रोत से हम लोग पृथ्वी के अंदर की जानकारी ले पाएंगे? नहीं सर, मुश्किल है। तो हमें अप्रत्यक्ष स्रोतों के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है। तो सर अप्रत्यक्ष स्रोत में और क्या-क्या चीजें आ जाएगी हमारे पास में? तो मित्रों अप्रत्यक्ष स्रोत जो है वह कहीं न कहीं मैं कहता हूं प्रधान स्रोत है। इनमें आपके पास में है भूकंप, जब भी आता है भूकंपीय जो तरंगे हैं, भूकंपीय जो तरंगे हैं, सीस्मिक वेव्स इनको कहा जाता है, जैसे कि प्राइमरी वेव्स, जैसे कि सेकेंडरी वेव्स, जैसे कि इसके अलावा आती हैं सरफेस वेव्स, अभी लिखवाऊंगा इसके बारे में भी आपको। तो इन वेव्स के प्रोपोगेशन या इस वेव्स के कैसे ट्रैवल करती हैं, तरंगों की गति, परावर्तन और विवर्तन, है ना। तो इनके बारे में क्या जानकारी मिलती है हमको तरंगों की, कि सर किसकी गति कहाँ पे, कोर क्रस्ट मेंटल में कहाँ पे ज्यादा है कहाँ कम है गति, फिर कहाँ इसका परावर्तन हो रहा है इन तरंगों का, कहाँ इनका अपवर्तन हो रहा है, है ना। सो इस माध्यम से हम पृथ्वी के अंतर की जानकारी ले पाते हैं, क्योंकि हर माध्यम में जो है यह तरंगे नहीं चल पाती। जैसे कि प्राइमरी वेव्स जो हैं वह सॉलिड और लिक्विड दोनों में चल पाती, सॉलिड में सीधी चलेगी, लिक्विड में थोड़ी सी अपवर्तित परावर्तित हो जाएगी, जबकि सेकेंडरी वेव जो है वो लिक्विड में नहीं चल पाएगी। तो अगर कोई कोर है, जैसे हमने कहा कि आउटर कोर जो है वो लिक्विड है, जब बाह्य कोर जो है वो तरल लिक्विड अवस्था में है, तो ये सेकेंडरी वेव्स, एस वेव्स तो भूकंप की तरंगे वहां नहीं देखने को मिलेगी हमें। हाँ, इससे हमें पता चलेगा कि पृथ्वी के अंदर गहराई में एक ऐसा बिंदु है जहां पे सब कुछ लिक्विड अवस्था में, कैसी अवस्था में है, तरल अवस्था में देखने को मिलेगा। तो ये अप्रत्यक्ष स्रोत हो गया है आपके पास में। यस और नो, ओवरऑल ये सारी चीजें समझ में आई आपको अच्छे से, ठीक है। इसके अलावा भी और कुछ स्रोत हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं। जैसे एक स्रोत आप ये लेके चलो साथ साथ में, आपने कभी सुना होगा ज्वालामुखी विस्फोट? बिल्कुल सर। तो जब भी ज्वालामुखी फटते हैं, जब भी ज्वालामुखियों के अंदर यहाँ पे विस्फोट होता है आपके पास में, इन वॉल्केनिक इरप्शन के अंदर आपको काफी सारी जो है जानकारी मिल सकती है पृथ्वी के अंदर की, क्योंकि बाहर अंदर से आ क्या रहा है, मैग्मा आ रहा है। तो जो पृथ्वी के अंदर का मैग्मा यहाँ पे सतह पे पहुँच रहा है, इस पृथ्वी के आंतरिक मैग्मा से हमें जानकारी मिल सकती है अगर वैज्ञानिक अध्ययन किया जाए तो। तो प्रत्यक्ष जानकारी है आपके पास में ये भी कि सर सतह पे मैग्मा आया अंदर से, वो बता रहा है कि अंदर क्या केमिकल है, क्या रसायन है, क्या कंपोजिशन है। तो आंतरिक संरचना का अध्ययन इस मैग्मा के विश्लेषण से किया जा सकता है, जो एक प्रत्यक्ष जानकारी है। पर याद रखना कि यह मैग्मा भी आता है ना, तो इस मैग्मा का भी हमने कहा कि मैग्मा का जो एक चैम्बर है वो लगभग आपके इस एस्थेनोस्फेयर वाले एरिया में कौन से हैं, लगभग ज्यादा से ज्यादा 100 से 200 किलोमीटर की गहराई, बस एस्थेनोस्फेयर दुर्बल मंडल से आएगा मैग्मा बाहर, ठीक है ना। बट याद रखने की कोशिश करना पृथ्वी के बाकी अंदर गहराई का क्या होगा, ये तो 6371 किलोमीटर की गहराई तक है सर, ऊपर से सिर्फ 100-200 किलोमीटर से ही तो मैग्मा आ रहा है। अरे यार बात फिर फंस गई। <laughs> मतलब प्रत्यक्ष जानकारी तो है पर गहराई का निर्धारित नहीं कर पाते कि सर ये 10 किलोमीटर से आया, 50 किलोमीटर से आया, 500 किलोमीटर से आया, 200 किलोमीटर से आया, किस गहराई से यह मैग्मा आया है, ठीक है। यह याद रखने की कोशिश करना है आपके पास में। अब पृथ्वी की गहराई के साथ साथ में दो और कंडीशंस को, इफेक्ट्स को समझना, ताप और दाब का प्रभाव। तो हेडिंग लगाओ, ताप और दाब का प्रभाव। तो क्या है दोस्तों ताप और दाब का प्रभाव, इसकी थोड़ी सी जानकारी लेने की अगर हम चेष्टा करें, क्या हम पृथ्वी की गहराई में जाते हैं वैसे वैसे तापमान में वृद्धि होती है? बिल्कुल। तापमान के साथ साथ में दाब में वृद्धि होती है? बिल्कुल। कितनी वृद्धि होती है? सबसे पहले तो क्यों वृद्धि होती है, क्यों उष्मा है आपके पास में? जैसे जैसे मैं गहराई में जा रहा हूं ज्यादा उष्मा है, वह उष्मा आती है, पहले भी लिखा दिख चुका हूं आपको, आप अभी भी वापस लिख लो, कोई पूछ भी ले तो पता होना चाहिए कि जो रेडियोधर्मी तत्व हैं उनके विघटन के फलस्वरूप जो उष्मा पैदा होती है, है ना, तो उसके कारण तापमान बढ़ता है दोस्तों आपका एक तो। उसके उपरांत एक और चीज लिखो कि सर किस दर से यह बढ़ता है, प्रत्येक किलोमीटर 25 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ता है। कितना बढ़ता है? प्रत्येक किलोमीटर की गहराई पे जाओगे तो 25 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ता है। अब लगभग ढाई पच्चीस डिग्री बहुत ज्यादा हो जाता है दोस्तों। एक किलोमीटर की गहराई पे गया, मतलब अभी मैं यहाँ बैठा हूं, हमारा टेम्परेचर है माना पचास डिग्री, अगर मैं मात्र दो किलोमीटर की गहराई में गया तो टेम्परेचर है पचास डिग्री, मतलब जीरो डिग्री हो गया वहां पे आपके पास में, लगभग सतह के टेम्परेचर से लगभग आपके पास में जो है कितना कम हो गया है, it is quite quite higher temperature. So काफी ज्यादा सतह पे तापमान देखने को मिलेगा। जैसे जैसे मैं गहराई के अंतर्गत जाता हूं आपके पास में, तो वैसे वैसे टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में बढ़ता जाएगा। यह खोपड़ी में बिठा लो, दिमाग में बिठा लो, जितना जल्दी याद रख पाओ उतना अच्छा। अब हम बात करते हैं दाब की। तो भैया दाब कब लगता है कि सर जो ये पृथ्वी की लेयर्स हैं, यह लेयर्स एक दूसरे पे क्या प्रेशर लगाती हैं? हाँ, अभी समझ में आया कि ये लेयर इस लेयर पे दाब लगाती हैं, ये दोनों लेयर इस तीसरी लेयर पे, ये तीनों लेयर इन चौथी लेयर पे, और ये चौथी लेयर मिलकर के चारों लेयर मिलकर पांचवी लेयर पे दाब लगाती है। तो जैसे जैसे मैं गहराई में जा रहा हूं दाब बढ़ना चाहिए। यस, जैसे जैसे गहराई में जा रहा हूं दाब प्रेशर बढ़ेगा, तो गहराई के साथ में दाब बढ़ता है। ठीक है, अब ये जो दाब बढ़ता है आपके पास में, उसका कारण क्या है? चट्टान और सामग्री का वजन है। ठीक है, तो गहराई के साथ साथ में दबाव बढ़ता है, दाब बढ़ता है, प्रेशर बढ़ता है, क्योंकि अपर जो लेयर्स हैं, ऊपर की लेयर है, उनकी चट्टानें और सामग्री का लगातार यहाँ पे हमारे पास में क्या रहता है, आ, आ, जो है फोर्स एक देखने को मिलता है। ठीक है, इसके उपरांत हम लोग आगे जानकारी लेते हैं भूकंप की। किसकी जानकारी लेते हैं दोस्तों? भूकंप की। बहुत ही शानदार टॉपिक होने वाला है, इसको अगर अच्छे से पढ़ा आपने ना, मजा ही आ जाएगा। <clears throat> भूकंप, और इसको लिखा जाता है अर्थक्वेक। क्या एक और टॉपिक क्या लिखा जाता है इसको? अर्थक्वेक भी लिखा जाता है। अब देखिएगा कि जो भूकंप है आपके पास में, इसकी उत्पत्ति कहां से हुई है। जो हमारी पृथ्वी के आंतरिक बिंदु में लगातार संकुचन होता है, लगातार उसमें रिलैक्सेशन होता है, ठीक है ना, तो जो भूपर्पटी है, जो हमारा क्रस्ट है, उसमें ऊर्जा अचानक से मुक्त होती है, और टेक्टोनिक प्लेटों की गति के कारण भी जब टक, प्लेटें आपस में टकराती हैं, प्लेटें आपस में दूर जाती हैं, उसके कारण भी भूकंप पैदा हो सकता है। तो भूकंप की उत्पत्ति के ऊपर जो है मैं यहाँ पे कुछ बिंदु लिखवाना चाहूँगा आपको। पहला और दूसरा। पहला बिंदु आप यहाँ पे लिखने की चेष्टा करेंगे कि भूकंप की जो उत्पत्ति है गुरुजी, वह नेसेसरीली भूपर्पटी में ऊर्जा अचानक जब भी मुक्त हो जाए तो लिखो पृथ्वी की भूपर्पटी में जब संचित ऊर्जा अचानक रिलीज हो जाए, या फिर ये मैं कह दूँ अचानक से जो है मुक्त हो जाए, है ना, अचानक से मुक्त हो जाए, ठीक है ना। एक तो इसके कारण आ सकता है। दूसरा क्या है कि जब भी टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, टेक्टोनिक प्लेटों की गति होती है, उसके कारण भी हो सकता है। अब जो ये टेक्टोनिक प्लेटों की गति है दोस्तों आपके पास में, यह जैसे जो पृथ्वी पे दो बड़ी-बड़ी ओशनिक प्लेट्स हैं या दो वो कहीं न कहीं जो है आपके पास में कॉन्टिनेंटल प्लेट है, महासागरीय प्लेट महासागरीय प्लेट से टकराती है या महासागरीय प्लेट दूसरे प्लेट से दूर जाती है, तो यहाँ पे है अर्थक्वेक पैदा हो सकता है। यहाँ पे इन बिंदुओं पे भूकंप देखने को मिल सकता है। क्या यह याद रखने योग्य विषय है? याद रखने योग्य विषय है। अब जब भी यहाँ पे जो हमने कहा ना ऊर्जा रिलीज होगी, तो ये ऊर्जा जो है, यह एनर्जी जो है, वह तरंग के रूप में निकलती है, वह एक वेव्स के रूप में निकलती है, जिसको हम लोग सीस्मिक वेव्स या भूकंपीय तरंग कहते हैं। अब जो ये ऊर्जा रिलीज हुई है, ऊर्जा विमोचन से यह भूकंपीय तरंगे उत्पन्न होती हैं और जब भी प्लेट टकराती हैं, फिसलती हैं, एक दूसरे से दूर जाती हैं, तब तब यह ऊर्जा विमुक्त होती है, तब तब यहाँ पे यह आपको भूकंपीय तरंगे देखने को मिल जाती है। अब एक और चीज आपको सिखाना और समझाना चाहूँगा कि जो हमारी पृथ्वी है, सपोज ये हमारी पृथ्वी है दोस्तों, इस पृथ्वी पे अगर देखने को मिले हमें तो पृथ्वी की सतह पे अवकेंद्र क्या होगा आपके पास में? एक एपिसेंटर होता है, एक अवकेंद्र होता है। इसको थोड़ा सा समझना है, एपिसेंटर एंड हाइपोसेंटर। सबसे पहले इसमें जैसे आप लोग हेडिंग ही लगा लीजिए ना, हेडिंग में थोड़ा सा और सही रहेगा, आप लोग अच्छे से अधिकेंद्र व अवकेंद्र।
अधिकेंद्र व अवकेंद्र बेहद ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, मैं वापस आपको बताना चाहता हूं। अब आपने कहा कि कोई प्लूटोनिक पॉइंट, कोई पातालीय बिंदु भूपर्पटी में अंदर से गहराई से कभी ऊर्जा रिलीज हुई तो वहां से ऊर्जा जो है वेव्स के रूप में, भूकंपीय तरंगों के रूप में निकलती है आपके पास में। तो जहां से वह ऊर्जा सबसे पहले मुक्त होती है, है ना, वह बिंदु जहां से ऊर्जा मुक्त होती है, है ना, यह लिखेंगे उस बिंदु को क्या कहा जाएगा? जहां से एनर्जी रिलीज होती है उस बिंदु को हम नाम देते हैं दोस्तों आपके पास में अवकेंद्र। क्या नाम देते हैं? अवकेंद्र। अवकेंद्र। अवकेंद्र को अंग्रेजी के अंदर क्या लिखा जाता है? हाइपोसेंटर। हाइपोसेंटर। अब देखना, ये हाइपोसेंटर को कई किताबों में फोकस भी लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? फोकस भी लिखा जाता है। मतलब वह बिंदु जहां से इन ऊर्जा का चारों दिशा के अंदर क्या हुआ है आपके पास में, यहां पे ये एनर्जी जो है वापस चारों दिशा के अंदर रेडिएट होती जाती है, भूकंपीय तरंगे जो हैं फैलती जाती है। और जो ये भूकंपीय तरंगे फैलते फैलते लास्ट में कहां पे पहुंचती हैं? सतह पे पहुंचती है। तो इस अवकेंद्र, इस हाइपोसेंटर जिसे फोकस भी कहा, इसके ठीक ऊपर जो बिंदु होता है, इस बिंदु को हम एक नाम देते हैं और यह बिंदु क्या कहलाता है? यह बिंदु कहलाता है अधिकेंद्र, एपिसेंटर। क्या कहेंगे इसे? अधिकेंद्र, एपिसेंटर। और ये जो एपिसेंटर है दोस्तों आपके पास में, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि यह सतह पर स्थित बिंदु है जो भूकंप के उपस्थित स्थल के ठीक ऊपर है आपके पास में, है ना। तो यह सतह पर उपस्थित वह बिंदु है जो अवकेंद्र के ठीक ऊपर निकटतम है, ठीक है। तो जो सतह पे बिंदु है उसे अधिकेंद्र एपिसेंटर कह दिया, जहां से ऊर्जा रिलीज हुई हाइपोसेंटर या फोकस कह दिया। और जो एनर्जी रिलीज हो रही है वह पृथ्वी पे चारों दिशाओं के अंदर फैल रही है। सबसे पहले निकटतम दूरी पे पहुंच कर ट्रेवल करके ये अधिकेंद्र एपिसेंटर पे पहुंचती हैं दोस्तों आपके पास में, यह कहा जा सकता है, ठीक है। अब यहां पे सीस्मिक वेव्स की हम लोग बात करते हैं कि जो सीस्मिक वेव है या भूकंपीय तरंगे, भूकंप, जब भी अर्थ में क्वैक कंपन होगा आपके पास में तो एनर्जी, कुछ ऊर्जा तरंगों के रूप में निकलेगी, जिसे सीस्मिक वेव्स या भूकंपीय तरंगे कहा जाता है। इनकी उत्पत्ति भूकंप, ज्वालामुखी, भूस्खलन के समय हो सकती है, ठीक है। सो इसमें मैं एक और पॉइंट लिखना चाहूंगा आप लोगों के लिए, भूकंपीय तरंगे, जिनको हम लोग अंग्रेजी में सीस्मिक वेव्स भी लिखते हैं, सीस्मिक वेव्स। ये जो भूकंपीय तरंगे हैं, ये सीस्मिक वेव्स हैं, जब भी भूमि में कंपन होता है, कंपन तो कई कारण से हो सकता है, जैसे कि गुरुजी आ गया भूकंप, अरे कई बार भूकंप के अलावा भयंकर ज्वालामुखी फट पड़ा, क्या फट पड़ा? ज्वालामुखी, वोल्केनो, है ना, अगेन भूकंप, सीस्मिक वेव्स देखने को मिलेगी। इसके अलावा कई बार बारिश ज्यादा हुई, पहाड़ जो है आपके पास में, वहां पे भूस्खलन हो सकता है, भूस्खलन या लैंडस्लाइड जिसको कहते हैं, इन जैसी चीजों के कारण इनकी उत्पत्ति हो सकती है। दूसरा, इसमें कुछ प्रकार होते हैं। प्रकारों की अगर बात की जाए दोस्तों आपके पास में, तो कुछ तरंगे वह होगी जो पृथ्वी के सतह के अंदर ट्रेवल करती हैं, मतलब इस हाइपोसेंटर से शुरू होकर इस एपिसेंटर तक पहुंचने से पहले जो सतह में ट्रैवल कर रही है, बॉडी में ट्रैवल कर रही है, मतलब पृथ्वी के अंदर ट्रैवल कर रही है आपके पास में, और कुछ है जो सतह पे पहुंच करके फिर सतह पे चारों तरफ बर्बादी का आलम लेके आती है। सो अंदर की जो वेव्स हैं उनको बॉडी वेव्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Body waves. बाहर की वेव्स को सरफेस वेव्स, सतह की तरंगे कहा जाता है। इसमें सबसे पहले हैं आपकी बॉडी वेव्स, और बॉडी वेव्स में क्या आती हैं? जो कि पृथ्वी के अंदर ही बहती हैं। पहली है पी वेव्स, दूसरी है Dash waves, primary waves और सेकेंडरी वेव्स, प्राइमरी और सेकेंडरी वेव्स। तो जो आपकी प्राथमिक तरंगे हैं इनको हम लोग नाम दे दे रहे हैं प्राइमरी वेव्स, और बाकी की है आपकी सेकेंडरी वेव्स। तो प्राथमिक तरंगे क्या है, बहुत ही फास्ट चलती हैं, ठोस में चलती हैं। क्या है आपके पास में, एक तो यह सिर्फ और सिर्फ ठोस में अच्छे से चलेगी, जब भी तरल आएगा, जब भी लिक्विड आएगा तब भी चलेगी, पर गो ठोस के अंदर, तरल के अंदर, चाहे आपके गैस के अंदर, तीनों ही माध्यम में यह चल सकती हैं, परंतु गैस और इस तरल के अंदर इसमें क्या होगा, अपवर्तन होगा। अपवर्तन का क्या मतलब हो गया आपके पास में, इसका मार्ग परिवर्तित हो जाएगा दोस्तों आपके पास में, है ना, मार्ग परिवर्तित हो जाएगा। और सबसे फास्ट चलने वाली इसकी, इसको नाम दिया गया प्राइमरी, प्राथमिक। तो क्यों नाम दिया प्राथमिक, क्यों नाम दिया प्राथमिक तरंग आपके पास में, क्योंकि सबसे पहले जो सरफेस पे सतह तक पहुँचने वाली तरंगे होती हैं ये, ठीक है ना, ठोस, तरल, गैस सभी माध्यम से गुजर सकती हैं आपके पास में, और अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। कैसी हैं दोस्तों आपके पास में, अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। मतलब जिस भी मीडियम से जाएँगी उस मीडियम को कहीं ना कहीं left right left right left right का कार्य करने वाली। फिर है सेकेंडरी वेव्स, जिसको हम द्वितीयक तरंगे भी कहते हैं। क्या कह देते हैं आपके पास में, द्वितीयक तरंगे। अब इन द्वितीयक तरंगों में क्या होता है मित्रों आपके पास में, ये अनुप्रस्थ होती हैं। ये क्या है आपकी, अनुदैर्ध्य नहीं है, ये अनुप्रस्थ तरंगे। तो जहाँ से भी ये सेकेंडरी वेव्स गुजरेंगी ना, उस अणु को ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके से ऑसिलेट करेगी, ठीक है। अब याद ये रखना कि यह सिर्फ ठोस पदार्थ से ही गुजर सकती है। तो जो आपका सॉलिड है पृथ्वी का भाग, सिर्फ वहीं से गुजर पाएगी, उसी सॉलिड माध्यम से गुजर पाएगी। अगर कहीं भी तरल आया तो नहीं गुजर पाएगी। सर पृथ्वी का वह भाग जो तरल है, बाह्य कोर, बाह्य कोर तरल है, तो क्या बाह्य कोर से गुजर पाएगी? नहीं गुजर पाएगी ना गुरुजी। और जब ये बाह्य कोर से नहीं गुजर पाएगी तो सरफेस वेव्स हमें सतह पे, सीस्मोग्राफ पे उसकी रीडिंग नहीं पहुंचेगी, तो हम डिडक्ट कर पाएँगे कि ओके प्राइमरी वेव्स तीनों माध्यम क्रॉस कर रही हैं, सेकेंडरी वेव्स एक माध्यम ऐसा तरल है पृथ्वी के अंदर, कहीं लिक्विड है पृथ्वी में, जिसके कारण सेकेंडरी वेव्स उस माध्यम को क्रॉस नहीं कर पाती है।
राइट। तो इस प्रकार हम इस सीस्मिक वेव, भूकंपीय तरंगों के वो रीड करके भी हम पता कर सकते हैं, ठीक है। सो इसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज है आपकी जो सेकेंडरी वेव्स, उसको थोड़ा सा स्टडी करते हैं, ठीक है ना, के माध्यम से जो कण जो है लंबवत उसमें कंपन होने लगता है, गर्त और शिखर बनते हैं, ठोस पदार्थों के माध्यम से ही मात्र गुजर पाती हैं, प्राइमरी से थोड़ी सी धीमी होती है। तो इसको एक और चीज लिख सकते हैं यहाँ पे, इन दोनों में एक एक पॉइंट्स और जोड़ देंगे। यह फास्टर हैं, यह स्लोअर हैं, ठीक है। इसके उपरांत हम अगले बिंदु की तरफ बढ़ते हैं। अगले बिंदु में जो है हमें ध्यान रखना है कि जो सरफेस वेव्स कौन सी होती हैं। सरफेस वेव पृथ्वी के अंदर हाइपोसेंटर से निकली हुई पी वेव्स, एस वेव्स का पता है। अब सरफेस पे कौन सी वेव्स पहुंचेगी, सरफेस पे, सतह पे कौन सी वेव्स होगी, उसकी जानकारी लेते हैं। तो दोस्तों यहां पे लिखेंगे धरातलीय तरंगे, सरफेस वेव्स, और जो ये धरातलीय तरंगे हैं, जो ये सरफेस वेव्स हैं, ये अपने आप में एक अच्छा इंपैक्ट रखते हैं। कैसे रखते हैं दोस्तों ये अपने आप में एक अच्छा सा इंपैक्ट, इसकी थोड़ी सी जानकारी लेते हैं कि इनकी उत्पत्ति जो है सतह के साथ ही होती है आपके पास में, और लंबे तरंग दैर्ध्य की यह तरंगे होती हैं। तो ये पृथ्वी की सतह है, इस पॉइंट से प्राइमरी वेव्स, सेकेंडरी वेव्स आकर के सतह पे टकराएंगी। जैसे ही टकराएगी इस सतह पे एक सरफेस वेव्स जो है वह पैदा होने लगेगी, और जो ये सरफेस पे धरातलीय तरंगे पैदा हो रही हैं ना आपके पास में, हम उन्हीं तरंगों की बात कर रहे हैं मित्र। तो इसमें क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो सतह के साथ यात्रा करती हैं, सरफेस पे, सतह पे, धरातल पे रहती है। दूसरा, लंबे तरंग दैर्ध्य की है, और जब ये लंबे तरंग दैर्ध्य की होगी तो विनाश ज्यादा कर सकती है ना आपके पास में। इसके प्रकारों की विवेचना भी आप लोगों को साथ-साथ में लिख लेनी चाहिए कि गुरुजी फिर इसके प्रकार कितने हो सकते हैं दोस्तों आपके। देखिए यह भी आपके पास में रैलिग और लव वेव्स दो प्रकार की हो सकती हैं। रैलिग और लव वेव्स सतह धरातली सरफेस वेव्स ही हैं दोस्तों आपके पास में।
रेलिक और लव वेव्स। अब इनके अंदर क्या फर्क होता है दोनों में? सबसे पहले याद रखना कि जो रेलिक तरंगे हैं वह अंडाकार गति करती है। कैसी गति करती है आपके पास में? अंडाकार गति होती है। अंडाकार जब भी कोई गति करेगी आपके पास में धरातल में कंपन तो होगा और क्षति भी होगी, तो यह कहीं न कहीं धरातल में कंपन व क्षति दोनों का ही कारक बनती है। तो अर्थक्वेक आता है ना, जब भी भूकंप आता है तो कंपन होता है ना, वो कंपन ना ही प्राइमरी वेव से ना ही सेकेंडरी वेव से, वो कंपन होता है इन रेले तरंगों के कारण। किसके कारण है? इस रेले तरंगों के कारण, इसको रेलिक वेव्स भी कहते हैं आपके पास में। उसके बाद में आती हैं आपकी लव वेव्स। अब भैया ये भी खतरनाक वेव्स हैं आपके पास में, यह क्षितिज और अगल बगल की गति करती है। कैसी गति करती है आपके पास में? अगल बगल व क्षितिज गति करती है। मतलब एक मॉलिक्यूल से अगर लव वेव्स गुजर रही हैं तो उसे ऊपर नीचे दाएँ बाएँ चारों तरफ पटक देगी, अगल बगल ऊपर नीचे पूरा क्षितिज गति भी करेगी आपके पास में। तो ज्यादा तीव्र है और विनाशकारी है आपकी लव तरंगे। नाम में ही लव है तो विनाश तो होना ही है। <laughs> ठीक है, आदमी को अगल बगल ऊपर नीचे चारों तरफ छेद है बेचारा। ठीक है, तो ये धरातलीय तरंगे, तो जो हमें भूकंप के कारण तरंगे कहीं ना कहीं आंतरिक संरचना पता चलती है वो प्राइमरी सेकेंडरी वेव से पता चलती है। पर जो हम महसूस कर पाते हैं ना, जो कंपन, जो विनाश, जो यहाँ पे गति, धरातलीय कंपन इत्यादि इत्यादि, ये सारा होता है इस रेले और लव तरंगों के कारण। सारा विनाश तो सरफेस या धरातलीय सरफेस वेव्स के कारण ही होता है। यह याद रखने योग्य चीजें हैं दोस्तों आपके पास में। अब हम आ जाते हैं एक बहुत ही शानदार से डायग्राम के ऊपर। वो एक डायग्राम क्या कहता है आपके पास में, छाया क्षेत्र की बात करता है। किसकी बात करता है दोस्तों आपका? छाया क्षेत्र या शैडो जोन। शैडो क्या होती है, छाया क्या होती है? जहाँ पे प्रकाश नहीं पहुँच पाया वही तो अंधेरा, वही तो छाया क्षेत्र होता है। एग्जैक्टली वैसे जहाँ पे ये तरंगे नहीं पहुँच पाए उसको उसका छाया क्षेत्र कह देंगे हम लोग। तो इसी प्रकार प्राइमरी और सेकेंडरी वेव्स का पी वेव्स का भी एक आपके पास में जो है इस प्रकार का शैडो जोन होगा, जिसको हम लोग छाया क्षेत्र नाम देंगे आपके पास में, ठीक है ना। और, और एस वेव्स, सेकेंडरी वेव्स जो है आपकी, एस वेव्स का भी आपका जो है एक छाया क्षेत्र होगा। अब इसके लिए दो पृथ्वी बनानी होगी भैया आपको, तो थोड़ा सा हम लोग ज्यामिति का प्रयोग लेंगे और यहाँ पे कलर ये रखते हुए डायग्राम ये बनाएंगे। आ, काफी है, ठीक है, ऐसा ही यहाँ पे ले लो। अरे वाह, ये तो बहुत ही बढ़िया बात हो गई, क्या बात है, तकनीक का पूरा उपयोग कर रहे हैं अभी अपन लोग, ठीक है। <laughs> चलो वापस पेन पे आ जाओ। अब यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे कि सर एक पॉइंट है, जिस पॉइंट को हम लोग नाम दे रहे थे एपिसेंटर। क्या नाम दे रहे थे? एपिसेंटर, एपिसेंटर। अब हमें यह चीज पता है कि पृथ्वी के कोर में, पृथ्वी के कोर में एक ऐसा एरिया है, वह एरिया क्या है आपके पास में? सॉलिड है। क्या है आपका वह एरिया? सॉलिड है, ठीक है सर। सो जो पृथ्वी के अंदर एक भाग सॉलिड है, कौन सा सॉलिड है? जो अंदर कोर है वह सॉलिड है खाली, बाह्य कोर तो क्या है? लिक्विड है। एक और ड्रॉ करेंगे, नहीं यार ये तो गलत हो जाएगा, हाँ, ये डायग्राम बराबर बनना चाहिए, ठीक है। तुम भी ड्रॉ करते हुए चलो, साथ साथ में बनाओ इसको। हाँ अब बनाना मजा आया। इसका कॉपी मार के इधर ले लेते हैं। तुम्हारे पास नहीं है ना सॉफ्टवेयर, हाँ जेलस मत हो जाना सर से <laughs> कि गुरुजी ठीक कॉपी मार ले रहे हैं, हमारे पास तो है ही नहीं। अब अगर देखा जाए ना मित्रों, हमारे पास में हम्म, हाँ आ, मैं यहाँ पे अगर ड्रॉप करूं तो लिक्विड वाला हिस्सा कौन सा है? कि सर लिक्विड वाला तो खाली बाह्य कोर है, ये बाह्य कोर जो है आउटर कोर है वो लिक्विड है। सॉलिड वाला हिस्सा कौन सा है? सर अगर आप सॉलिड कोर पूछ रहे हो जो सॉलिड है, तो सर सॉलिड तो एक तो मेरा ये वाला हिस्सा हो गया जो सॉलिड होगा। अरे भैया कहाँ गए, एक तो ये वाला हिस्सा होगा, दूसरा ये वाला हिस्सा होगा, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा। तो ये दोनों तो क्या है आपके सॉलिड है। तो ओवरऑल ये डायग्राम्स बने कि नहीं बने आपके पास में? हैं, इन डायग्राम्स का नामकरण करोगे, नामकरण करना चाहोगे? हाँ तो करो। ये वाला हिस्सा क्या है आपके पास में? यहां वाला हिस्सा क्या है? यह इनर कोर, जो कि सॉलिड है, ठोस है। ये वाला हिस्सा क्या है आपके पास में? यह है बाह्य कोर, जो कि लिक्विड है, जो कि क्या है? तरल है। बाकी का ये क्या है आपका, आपका जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है क्रस्ट है, और फिर मेंटल वाला जो कि ठोस है हिस्सा। ठीक है सर। अब हमने कहा कि सर अगर हम यहां से कुछ रेडिएशंस जैसे कि प्राइमरी और सेकेंडरी वेव्स, सोचो प्राइमरी और सेकेंडरी वेव्स कहां तक ट्रेवल कर पाएगी सॉलिड में? हमने क्या कहा कि सर प्राइमरी वेव्स जो हैं, हमारी प्राइमरी वेव्स जो हैं, क्या वो यहां पे ट्रेवल कर पाएगी? यस सर। पर प्राइमरी वेव्स जैसे ही लिक्विड में जाएगी, यस ट्रेवल कर पाएगी। हाँ, लिक्विड के साथ साथ में वो कहां तक ट्रेवल कर पाएगी, यह तो सोचने की कोशिश करो, यह भी तो सोचो कि सर वह लिक्विड में तो ट्रेवल करेगी, पर लिक्विड में घुसते ही उसका क्या हो जाएगा, डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। देखो एक डायग्राम पढ़ा था तुम लोगों ने बचपन, याद दिलाऊं तुमको तुम्हारा, ज्यादा बूढ़े नहीं हुए हो तुम अभी। देखो एक मास्टर जी ऐसे बकेट रखते थे, ऐसा डायग्राम बनाते थे तुमसे सातवीं आठवीं में, फिर तुमको कहते थे कि देखो बेटा एक अगर स्केल लोगे ना तुम, है ना, एक स्केल लोगे ना तो तुम सीधी सीधी पहले स्केल ऐसे दिखेगी तुमको बकेट के अंदर, पर जैसे ही उस बकेट में तुमने क्या भर दिया, पानी भर दिया, जल भर दिया, तो जैसे ही उसमें तुमने जल भर दिया तो अब ये बकेट के अंदर जो तुम्हें स्केल होगी वह सीधी नहीं नजर आएगी। तो कैसी नजर आएगी गुरुजी? सर ये कुछ हमें इसका प्रतिबिंब जो है इस प्रकार नजर आएगा, मुड़ा हुआ सा नजर आएगा। मतलब जो स्केल है आपके पास में वो ओरिजिनल तो यहीं पे है, पर जैसे ही इसका प्रतिबिंब होगा पानी के अंदर, वह क्योंकि अभी हमारी प्रकाश की किरणें जो हैं वह पानी से टकराएगी और पानी से टकराने के बाद में परावर्तित हो जाएगी, मतलब उनका मार्ग रुकेगा तो नहीं पर परिवर्तित हो जाएगा, रुकेगा तो नहीं पर परिवर्तित हो जाएगा। तो वही तो यहाँ पे हो रहा है, वही तो यहाँ पे हो रहा है। तो ठीक ऐसा ही पृथ्वी के अंदर भी होता है कि जो ये प्राइमरी वेव्स आई है, प्राइमरी तरंगे आई हैं, यह प्राइमरी वेव्स, यह प्राइमरी तरंगे जो हैं हमारे आउटर कोर के अंदर एंटर कर सकती हैं। बोले गुरुजी कर सकती है। अभी अभी जे जे सर ने पढ़ाया है कि प्राइमरी वेव्स जो हैं लिक्विड, सॉलिड और गैस सब में ही ट्रेवल कर पाएगी, शाबाश, पर अपवर्तित हो जाएगी, राइट। क्या हो जाएगी? परावर्तित हो जाएगी, यह अपना रास्ता बदल देगी। तो सर जैसे ही वह इसके अंदर जाती हैं, वह इसके अंदर जाती हैं, पर अपना रास्ता जो है थोड़ा सा क्या कर देती है दोस्तों, परावर्तित कर देती है। तो जैसे ही वह इसके अंतर्गत पहुँचने की कोशिश कर तो रही है आपके पास में, कर तो रही है, कर तो रही है, राइट, रास्ता पर बदल दे रही है, पर रास्ता बदलते बदलते वापस बाहर आएगी और यहाँ से बाहर आते आते यहाँ पे डिटेक्ट होगी, यहाँ पे डिटेक्ट होगी, यहाँ पे डिटेक्ट होगी, यहाँ पे डिटेक्ट होगी। मतलब ओवरऑल कुछ हिस्सा इधर का अगर देखा जाए तो कुछ हिस्सा ये वाला और इधर भी ये वाला, कुछ हिस्से के अंदर यह वेव्स हमें नहीं नजर आएगी, यह वेव्स हमें नहीं नजर आएगी। यस और नो, यस और नो। और जब इस हिस्से में यह वेव्स नहीं नजर आएगी, इसी हिस्से को ही तो हम लोग नाम दे दे रहे हैं कि सर ये वाला एरिया क्या रहेगा, इस वाले एरिया को हम लोग शैडो जोन नाम दे रहे हैं, बस और कुछ नहीं है। तो हमारी प्राइमरी वेव्स तीनों माध्यम में ट्रेवल कर पा रही है, सॉलिड में भी कर रही है, लिक्विड में भी कर रही है, पर रास्ता थोड़ा बदल दिया, पर इनर कोर सॉलिड में वापस गई, वापस लिक्विड कोर में आकर के कहीं ना कहीं परावर्तित अपवर्तित रिफ्रैक्शन है ना, चेंज करने के बाद में देख पा रहे हैं हम लोग। मतलब प्राइमरी वेव्स जो हैं आपके पास में इस एपिसेंटर से 104 डिग्री इधर, 104 डिग्रीज, 104 डिग्री इधर, और इसका भी 104 डिग्री इस साइड लेफ्ट और राइट में देखने को मिल जाएगी। इसके उपरांत आपके पास में लगभग अगर देखा जाए तो 104 से लेकर के 140 के बीच का जो है एरिया रहेगा, उस एरिया के अंतर्गत हमें यहाँ उसका शैडो जोन नहीं देखने को मिलेगा। 104 से 140, इधर भी 104 से 140 डिग्री का। तो यह जो एरिया है लगभग अगर मैं यहाँ पे देखने की कोशिश करूँ तो लगभग 36 इधर और 36 इधर, तो 30-36 किलोमीटर डिग्री इधर और 30-36 डिग्री इधर पृथ्वी के अंदर हमें प्राइमरी वेव्स ऑब्जर्व ही नहीं होगी। इससे हमें क्या पता चला कि सर कुछ तो चीज है जो प्राइमरी वेव्स का रास्ता बदल दे रही है। ओके, पर वो कौन सी चीज है, वो कितनी गहराई पे है, कहना ना संभव था अभी। फिर हम सेकेंडरी वेव्स को ट्रेवल करने, उसके रास्ते के शैडो जोन्स को देखने के ऊपर आए। तो जो इसके शैडो जोन्स को हम देखने के ऊपर आए ना दोस्तों, तो इसके शैडो जोन्स पे भी एक बात बनती है फिर आपके पास में, क्योंकि हमने कह रखा है पहले से ही कि ये तो सिर्फ सॉलिड में ही ट्रेवल कर सकती हैं, मात्र ठोस माध्यम में ही ट्रेवल कर सकती हैं। जब भी लिक्विड आएगा टाए टाए फिस, आगे नहीं जा पाएगी। तो इसके अंतर्गत तो देखा जाए, जैसे ही यह ट्रेवल कर रही है, यहां से यहां तक कर रही है सर, यहां से यहां तक कर रही है सर, यहां से यहां तक कर रही है सर, ठीक है ना, ठीक वैसे ही यह ट्रेवल तो कर रही है पर सिर्फ सॉलिड में कर रही है। जैसे ही यह लिक्विड के पास में आई, लिक्विड के पास में आई, आगे ट्रेवल नहीं कर पाई। क्यों? क्योंकि आउटर कोर, बाह्य कोर तो लिक्विड है, और जब बाह्य कोर लिक्विड है, यहां पे सेकेंडरी वेव्स, एस वेव्स उसमें ट्रेवल नहीं कर पा रही है। तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि इस एपिसेंटर के 103 डिग्री, आपके पास में 103 104 डिग्री हम लोग कह सकते हैं, 103 डिग्री लेफ्ट और 103 डिग्री ही राइट के आसपास तक जो है आपकी, यह 103 नहीं होता, 104 होता है ऑलमोस्ट, 104 डिग्री लेफ्ट और 104 डिग्री राइट, इसी तक ही बेसिकली हमें एस वेव्स जो है सरफेस पे देखने को मिल रही है, धरातल पे देखने को मिल रही है। बाकी जो है यह वेव्स क्या है आपकी, पूरा का पूरा शैडो जोन है। सो 104 लेफ्ट और राइट के बीच में पूरा का पूरा क्या है इसका शैडो जोन देखने को मिल रहा है। अब इस चीज को लिखोगे कैसे, समझ तो गए हो, इसको लिखोगे कैसे, हाँ या ना, बात तो सही है ना। अब इसको लिखना है आपके पास में, तो इसको ऐसे लिखेंगे कि प्राइमरी वेव्स का शैडो जोन छाया क्षेत्र कहां पे है, प्राइमरी वेव्स का छाया क्षेत्र आगे लिखो 104 से 140 डिग्री के बीच में, 104 डिग्री से 140 डिग्री के बीच कहीं भी ये वेव्स डिटेक्ट नहीं हो रही है, व्हाइट वाली प्राइमरी वेव्स डिटेक्ट ही नहीं हो रही थी, ठीक है सर। तदुपरांत बाहरी कोर से यहां पे अपवर्तन हुआ, तो ये भी लिखो कि ये अपवर्तन क्यों हुआ, क्योंकि बाहरी कोर से पी वेव्स अपवर्तित हो गई है और अपवर्तन के कारण कुछ एरिया तक ये प्रेजेंट नहीं है, बाकी वापस कुछ एरिया में 40 से 40 के बीच में देखने को मिलेगी हमें, ठीक है। एस वेव्स का शैडो जोन्स को अगर हमको लिखना है तो क्या लिखेंगे कि सर यह एपिसेंटर के 103 डिग्री के बाद दिखाई ही नहीं देती, तो एपिसेंटर के लेफ्ट और राइट।
तक तो दिखाई देती हैं, उसके उपरांत जो है क्योंकि बाह्य तरल कोर है उसे नहीं गुजर सकती है, बाह्य तरल कोर से यह नहीं गुजर सकती हैं। तो अब समझ में आया आपको, अच्छे से समझना है। देखिए अगर ये दोनों डायग्राम्स क्लियर हो गए और शैडो जोन समझ में आ गया ना आपके पास में, तो अर्थक्वेक का एक अच्छा खासा चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, सो पृथ्वी के अंदर कहीं लिक्विड कोर है, ये किस स्टडी से पता चला हमें? इस शैडो जोन की स्टडी, छाया क्षेत्र से पता चला कि सरफेस वेव सर 104 से 104 लेफ्ट राइट तक ही देखने को मिली, उससे आगे नहीं है। तो पता चलता है कि अंदर कोई एक आउटर कोर वाला हिस्सा है जो सेकेंडरी वेव्स को आगे नहीं जाने दे रहा, ठीक है, क्योंकि वो तरल है। प्राइमरी वेव्स जो है वो जा पाती हैं पर वह भी रिफ्रैक्ट हो जाती है, तो ये रिफ्रैक्शन हमेशा माध्यम परिवर्तन पे होता है। ठोस से ठोस में जा रही है तो परिवर्तन नहीं हो रहा है, पर ठोस से जैसे ही लिक्विड में गई, ठोस से तरल में गई, ठोस से तरल में गई, तो माध्यम परिवर्तन हो चुका है। अब समझ में आया बात आपको, अच्छे से समझ में आया आपको, ठीक है, बस और कुछ नहीं है इसमें, बहुत ही सिंपल है geography. Geography से सिंपल जो चीज है ना आपके पास में और कुछ नहीं है, सबसे सिंपल चीज है। अब इस भूकंप पे कुछ कारण हो सकते हैं, तो आप लिख सकते हैं भूकंप के कारण। तो भूकंप के जो कारण है, सबसे पहला है एक तो प्राकृतिक है आपके पास में, नेचर के कारण ही जो है आपके भूकंप देखने को मिल जाते हैं। तो क्यों नेचर के कारण हमें भूकंप देखने को मिलते हैं उसकी भी हम लोग यहाँ पे बातचीत कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहला कारण रहेगा यहाँ पे जो है आपका, थोड़ा सा अच्छे से फोकस करेंगे, ये ब्लर क्यों आ रहा है, it should not be blur. कितने टाइम से ब्लर था ये, मैंने नोटिस नहीं किया, माफी चाहूंगा। <clears throat> प्राकृतिक या नेचुरल जो है आपके पास में, प्राकृतिक क्या कारण है दोस्तों आपके पास में, ठीक है, और फिर कुछ कारण जो नेचुरल नहीं होते हैं उनको हम मानव जनित कारणों में रख सकते हैं।
और मेरे ख्याल से दोनों ही आपको पता है, जितना मैंने पढ़ाया ना आपको, दोनों ही आपको hundred and hundred and one percent sure के आपको याद होगा। कौन कौन सी चीजें हैं, जैसे कभी भी फॉल्ट जोन से, जिसको भ्रंश क्षेत्र कहते हैं, भ्रंश क्षेत्र जो है एक प्लेट है, है ना, उसमें एक दरार पैदा हो चुकी है, है ना, एक प्लेट इधर जा रही है, दूसरी प्लेट इधर जा रही है, है ना, तो उस दरारों के क्षेत्र में जहां अपसारी प्लेट किनारे प्लेट्स डाइवर्ज हो रही है, एक दूसरे से दूर जा रही है, वहां पे कंपन पैदा होगा, रिफ्ट पैदा होगी। दूसरा लिखेंगे आप लोग, ये सब प्राकृतिक है, टेक्टोनिक प्लेट सीमा क्षेत्र में के जो दो प्लेटें टकरा रही हैं या दो प्लेटें दूर जा रही हैं या दो प्लेटें समानांतर गति कर रही हैं, इन कारण भी कहीं न कहीं टेक्टोनिक प्लेट संचालन, टेक्टोनिक प्लेट मूवमेंट्स के कारण भी भूकंप आते हैं, प्राकृतिक होते हैं ये। फिर है आपका ज्वालामुखी, ज्वालामुखी के कारण भी हो सकता है। अब मानव जनित क्या हो सकता है, क्योंकि मानव भी जो है भैया कम नहीं है, ये कहीं ना कहीं जलाशय बनाता है, तो जलाशय प्रेरित भूकंप होते हैं, रिजर्वायर इंड्यूस्ड अर्थक्वेक होते हैं। जलाशय बनाते हैं, बड़े बड़े डैम बनाते हैं, जलाशय प्रेरित भूकंप हो सकते हैं आपके पास, हिमालयन क्षेत्र में देखने को मिलेंगे। खनन गतिविधियां हम करते हैं, खनन गतिविधियों के कारण हो सकते हैं। तीसरा least but not like less but इसको कहा जा सकता है हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग जो हम करते हैं, तेल और गैसों का निष्कर्षण करते हैं, उस वक्त भी भूकंप आता है आपके पास में, इसके कारण भी हो सकता है। गैस गैस और तेलों के निष्कर्षण के कारण, हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग या ड्रिलिंग जब हम कर रहे हैं उसके कारण भी हो सकता है। ठीक है, अब <clears throat> ये तो हो गया आपके पास में भूकंपों के मुख्य मुख्य कारण क्या हो सकते हैं। अब भूकंप जो है मुख्य तौर पे देखे जाए कहां पे आते हैं। अगर मैं पूरी दुनिया का मैप है आपके समक्ष, अगर अगर आप खोल के बैठो तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा वितरण संबंधित बात करना चाहूंगा कि भूकंप का वितरण कहां पे होता है दोस्तों आपके पास में।
भूकंप का डिस्ट्रीब्यूशन परीक्षा में पूछा गया है तो अच्छे से लिख लो। भूकंप का वितरण, देखिए अगर मैं भूकंप के वितरण की बात करूँ ना मित्रों, भूकंप के वितरण की अगर मैं यहाँ पे बात कर लूँ आप लोगों से, तो सबसे पहले तो वह जोन आएँगे जहाँ पे सबसे ज्यादा है, जिसको हम पैसिफिक रिंग ऑफ फायर कहते हैं, सरकम पैसिफिक बेल्ट कहते हैं, परिप्रशांत पेटी, परिप्रशांत पेटी या सरकम पैसिफिक बेल्ट इसको कह सकता हूँ मैं दोस्तों आपके पास में। और ये है आपका नंबर वन एरिया, दुनिया में सबसे ज्यादा भूकंप यहीं आती है, इसको रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? Ring of fire. दुनिया के 50% अर्थक्वेक यहीं पे आएँगे, इसी परिप्रशांत पेटी के अंतर्गत ही आएँगे। फिर आएँगे हिमालयन क्षेत्र में। दूसरा कौन सा क्षेत्र है आपका? हमारे हिमालयन क्षेत्र को हम लोग कहीं ना कहीं देखते हैं कि बहुत ही ज्यादा वहाँ भूस्खलन या अस्थिरता देखने को मिलती है, तो हिमालय क्षेत्र भी इसी का ही एक एग्जाम्पल है दोस्तों। परिप्रशांत के बाद में अगर देखा जाए तो भारत और यूरेशियन प्लेट्स यहाँ पे टकरा रही हैं और दुनिया के 5 से 10% भूकंप यहीं पे आते हैं। क्यों आते हैं दोस्तों आपके पास में कि एक तो है इंडो, आ, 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 इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, जिसको हम लोग कहते हैं भारतीय प्लेट जो है, इंडियन प्लेट जो है, वह किससे टकरा रही है आपके पास में? यूरेशियन प्लेट से। यूरोप और एशिया जिसपे यूरेशियन प्लेट से टकरा रही है और इस टकराव के कारण अर्थक्वेक पैदा हो रहा है। तीसरा क्षेत्र कौन सा रहेगा दोस्तों आपके समक्ष? तीसरा यहाँ पे है एल्पाइन बेल्ट है। एल्पाइन यानी पर्वतीय, जो दक्षिणी यूरोप वाला जो एशिया तक का जो क्षेत्र है इसको एल्पाइन बेल्ट कहा जाता है। एल्पाइन क्षेत्र में अगर हम देखेंगे तो आप लिखेंगे दक्षिणी यूरोप से लेकर के एशिया तक का क्षेत्र है यहाँ पे। अब इसमें कहाँ पे कितने भूकंप आते हैं? लगभग दुनिया के 5 से लेकर के 15% जितने भी अर्थक्वेक हैं वो यहीं पे देखने को मिलेंगे आपको। अन्य भी कई क्षेत्र हैं जैसे अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया, एंटार्क्टिका है, हल्के भूकंप हर जगह पे आते हैं, भारत में भी आ ही रहे हैं दोस्तों आपके पास में, ठीक है ना।
सो मेजर जो है अभिसरण क्षेत्र हैं जहां पे प्लेटें टकरा रही हैं, सबडक्शन जोन है जहां पे शक्तिशाली भूकंप वहीं पे आते हैं आपके पास में, क्योंकि यहाँ पे विस्थापन है, सबडक्शन हो रहा है, प्लेटों के टकराने से जो ऊर्जा ज्यादा विमुक्त हो पाती है आपके पास में, जिसको हम लोग बेनियॉफ जोन भी कहते हैं। कौन सा जोन कहते हैं? बेनियॉफ, वेडाती बेनियॉफ जोन भी इसको लिखा जाता है। अब जो ये भूकंप आता है इसको मापन कैसे किया जाता है? अर्थक्वेक का मापन, अर्थक्वेक के मापन की अगर हम लोग थोड़ी सी बात करें मित्रों, तो अर्थक्वेक के मापन को थोड़ा अलग-अलग पैमाने हम देख सकते हैं कि मैं तीव्रता मापना चाहता हूं या उसका परिमाण मापना चाहता हूं, वह बात कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अगर मैं यह कह दूं कि सर मुझे अर्थक्वेक का जो मापन करना है वह उसके मैग्नीट्यूड के आधार पे करना है, परिमाण के आधार पे करना है, तो क्या करूं सर? अ, मेरे को लेनी होगी रिक्टर स्केल। कौन सी स्केल लेनी होगी आपके पास में? रिक्टर स्केल पे जो है इसको मापा जाएगा दोस्तों आपके पास में। भूकंपीय तरीकों का जो है अधिकतम आयाम की यहाँ पे गणना की जा सकती है, ठीक है। अब याद रखना यह इंटेंसिटी नहीं माप रहा है, क्योंकि इंटेंसिटी या तीव्रता का जो मापन होगा, तीव्रता का जो मापन होगा वह तो होता है आपके पास में मर्केली स्केल के ऊपर। कौन सा है आपके पास में? संशोधित मर्केली स्केल। इसी स्केल के आधार पे हम तीव्रता का मापन करते हैं। अलग-अलग स्थानों के अंदर क्षति का माप किया जाता है। तो यहां पे आप क्षति का माप कर रहे हैं और यहां पे आप ऊर्जा कितनी मुक्त हुई, ऊर्जा का माप कर रहे हैं। यहां परिमाण देख रहे हैं, यहां पे तीव्रता देख रहे हैं, यहां डिस्ट्रक्शन देखा जाएगा। उपकरण जो कहीं न कहीं इसमें काम आता है उसका नाम आप लिख लेंगे सीस्मोग्राफ। बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, परीक्षा में पूछा भी गया है यह सीस्मोग्राफ। सीस्मोग्राफ वह यंत्र है जो भूकंपीय तरंगों को रिकॉर्ड करता है। क्या काम करता है यह? भूकंपीय तरंगों को सतह पे रिकॉर्ड करने का कार्य करता है। डिजिटल रिकॉर्डिंग को भी कहीं ना कहीं जो है हम सीस्मोग्राफी में, अब तो पहले होते थे आपके पास में मैकेनिकल तरीके से करते, अब डिजिटल तरीके से भी हम लोग करने लग गए हैं, इसको याद रखना है। अब मापन के उपरांत आ जाता है आपका प्रभाव, इंपैक्ट। कि सर जो अर्थक्वेक है उसका प्रभाव क्या हो सकता है? देखिए अर्थक्वेक के कई नकारात्मक प्रभाव हमें पता है। जैसे सबसे पहले तो हम लिख सकते हैं यहां पे, आप लोगों को भी पता होने चाहिए, जो हमारा जीवन है, जो हमारा लाइफ है और संपत्ति, ठीक है। इसके उपरांत जीवन और संपत्ति के बाद में हमारी जो इंफ्रास्ट्रक्चर, जो संरचनात्मक क्षति हो रही है वो भी लिख सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर, पुल, स्कूल, रोडवेज, बिजली के बोर्ड सब गिर जाते हैं। अच्छा, कोई एरिया पूरा जलमग्न हो चुका है, लोगों का विस्थापन होगा, लोग वहाँ से माइग्रेट कर जाएँगे, लोगों का विस्थापन भी एक कारक हो सकता है, महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे में व्यवधान हो जाएँगे। अच्छा, सोशल और साइकोलॉजिकल भी इफेक्ट हो सकता है, लोगों में भय है आपके पास में, मानसिक तनाव जैसी परिस्थिति रहेगी, है ना, भय, मानसिक तनाव जैसी परिस्थितियाँ रह सकती हैं। और हमारे पर्यावरण पे प्रभाव होगा आपके पास में, कैसे बताओ कैसे होगा? पर्यावरणीय प्रभाव में आप लिख सकते हैं जैसे भूकंप के कारण कई बार देखो सुनामी आ सकती है, कहीं ज्यादा अगर बाढ़, बाढ़, डैम वगैरह टूट गया, बाँध टूट गया तो वहाँ पे बाढ़ आ सकती है, फ्लड्स आ सकती हैं, पूरा का पूरा एरिया ही जलमग्न हो गया आपके पास में। कहीं धरातल फट चुका है तो, है ना, धरातल कई जगह फट जाता है, पूरा एरिया काम का नहीं रहता है, बैडलैंड टोपोग्राफी। कहीं हमारे मंदिर स्मारक उसको नुकसान है तो हमारे सांस्कृतिक ऐतिहासिक विरासतों को नुकसान है। सेवाओं में व्यवधान हो सकता है, स्वास्थ्य है, शिक्षा है, आपात सेवाएँ हैं, इनमें व्यवधान है। तो <clears throat> इस प्रकार आप कई यहाँ पे प्रभाव देख पा रहे होंगे जो कि जीवन से लेकर के मानसिक और पर्यावरण कई सारे आयामों को प्रभावित करते हैं। अब इसके अलावा सेकेंडरी हजार्ड्स क्या-क्या हो सकती हैं? सेकेंडरी हजार्ड्स भी महत्वपूर्ण हैं दोस्तों आपके पास में। सेकेंडरी हजार्ड्स मैं क्यों कह रहा हूँ आपके पास में, क्योंकि इसके फलस्वरूप द्वितीयक सेकेंडरी हजार्ड्स, क्योंकि अर्थक्वेक से सीधी तो बर्बादी है ही है, इस सीधी बर्बादी के बाद में भी कई बार क्या हो सकता है आपके पास में सेकेंडरी हजार्ड्स भी कॉज हो सकती हैं। इस सेकेंडरी हजार्ड्स को आप लोग लिखेंगे द्वितीयक हजार्ड्स है आपके पास में, द्वितीयक खतरे, तो जो अर्थक्वेक भूकंप के कारण द्वितीय खतरे क्या-क्या पैदा हो सकते हैं, लिखिए इसके बारे में। जो हमारे द्वितीय खतरे हैं दोस्तों, सबसे पहला तो पानी के नीचे समुद्र में भूकंप आ गया तो सुनामी पैदा हो गई। क्या हो गई आपके पास में? सुनामी पैदा हो गई। सुनामी समुद्र के नीचे भूकंप जब भी आएगा पानी विस्थापित हो जाएगा। 2004 में हिंद महासागर में आई थी और यहाँ पे आसपास के जितने भी तटीय देश थे वो सब प्रभावित हुए थे। तो सुनामी यहाँ पे जो है एक प्रकार का द्वितीय का खतरा है कि नहीं है? बिल्कुल सर। सुनामी के बाद में आप बताएँगे कि सर भूस्खलन आ सकता है किसी मडी एरिया के अंदर। भूस्खलन, भूस्खलन की घटनाएँ घटित हो सकती है पहाड़ी क्षेत्रों में जहाँ पे जमीन खिसकने लग जाए ढलान के अंतर्गत, जैसे कि अभी हाल ही में देखने को मिला था हमें कहां पे, आ, चाइना के अंदर सिचुआन के अंदर 2008 वाली घटना है आपके पास में। फिर कुछ एरिया में द्रवीकरण हो सकता है, लिक्विफैक्शन इसको कहते हैं, द्रवीकरण। अब दोस्तों ये थोड़ा सा अच्छा खासा हजार्ड है, क्योंकि संतृप्त जहां पे भी तलछट वाले एरिया है वहां पे जमीन तरल जैसी हो जाती है, है ना, सॉलिड नहीं रहती, एकदम लिक्विड सी हो जाती है। एग्जाम्पल है न्यूजीलैंड के अंदर 2011 में क्राइस्ट चर्च जो है एरिया के अंदर भूकंप आया था। न्यूजीलैंड में 2011 के अंदर जो अर्थक्वेक आया था क्राइस्ट चर्च में, वहां पे सॉइल लिक्विफेक्शन होने की कोशिश हो गई थी। पूरी मिट्टी जो है वो पूरा का पूरा सॉलिड रही नहीं, मिट्टी पूरी तरीके से जो जो है आपके पास में एक लिक्विड की तरह जो है बिहेव करने लग चुकी थी। कई जगह पे आग लग सकती है, फायर हो सकती है, यस। अब यहाँ पे बिजली है, गैस की पाइपलाइनें हैं, बिजली की तारें हैं, गैस की पाइपलाइनें हैं आपके पास में। 1995 में जो है आपके पास में जापान में कोबो में भूकंप आता है, पूरे एरिया में आग लग जाती है, ठीक है ना। जापान अर्थक्वेक जो है इसके एग्जाम्पल में लिख सकते हैं कि 1995 की घटना है आपके पास में कोबो की, जापान का एक क्षेत्र है, वहां पे आग लग गई थी। इसके उपरांत आप लिख सकते हैं आफ्टर शॉक, क्योंकि लोग तो भूकंप के कारण तो शॉक में रहते हैं, भूकंप के बाद भी, भी छोटे मोटे झटके वहां पे लगातार देखने को मिलते हैं। हेती में भूकंप आया था ना, भूकंप के बाद में भी कईयों घंटों तक जो है जमीन जो है लगातार क्या करती रही, कंपन करती रही थी। कई बांध विफल हो जाते हैं, डैम फेलियर्स हो जाते हैं, क्योंकि जैसे ही भूकंप से क्षतिग्रस्त होता है वह बांध, तो यहाँ पे जैसे कि लांगशान भूकंप आया था चीन में, और यह भूकंप 1976 में पूरे के पूरे एरिया के अंदर जो है पानी और सिंचाई की समस्या रही थी आने वाले कई सालों के अंदर, पूरा का पूरा अर्थक्वेक के कारण सब बर्बाद हो गया था। फिर रोग का प्रकोप हो सकता है, हाँ या ना? रोग का प्रकोप कैसे हो सकता है दोस्तों? क्योंकि सर ना ही तो स्वच्छ जल है, ना ही आपके पास में जो स्वच्छता है। पूरा एरिया जो है आपके पास में 2025 का कश्मीर वाला जो है भूकंप लेने की कोशिश कीजिए, पाकिस्तान वाले एरिया में हमारा जो पीओके वाला एरिया था वहां पे पूरा डायरिया और हैजा फैल गया था, है ना। 2005 पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो अर्थक्वेक आया था वहां पे गंदगी इतनी फैली थी कि उसके कारण जो डायरिया और हैजा ये बीमारियां फैलने लग गई थी वहां पे। तो रोग भी फैल सकता है आपके पास में, ये चीज याद रखने योग्य है दोस्तों। आपके पास में रिसेंट कई एग्जाम्पल्स हैं ऐसे, जैसे सीरिया और टर्की में भूकंप आया 2023 गत वर्ष आया था, 7.8 रिक्टर स्केल तीव्रता का भूकंप आया था, चौपन अरब चौपन बिलियन डॉलर का नुकसान बताया जा रहा है, बीस हजार लोग घायल। अफगानिस्तान में भूकंप आया पिछले साल 6.1 तीव्रता का, पपुआ न्यू गिनिया में आया 124 लोग मारे गए थे यहाँ पे। अब इन सब चीजों से बचने के लिए क्या किया जा सकता है सर? इन सब चीजों से बचने के लिए भूकंप का प्रबंधन करना जरूरी है। क्या जरूरी है? और जो भूकंप का प्रबंधन है उसमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं परीक्षा के परिप्रेक्ष्य से जो आपको लिखने चाहिए आपके पास में, कि सबसे पहले तो भूकंपीय क्षेत्र को विभाजित करो। पूरे भारत में कौन से एरिया में ज्यादा भूकंप है, कम है, पूरे विश्व में ऐसा होना चाहिए कि आप भूकंपीय क्षेत्र विभाजन करो और भवन निर्माण की एक कोड बनाओ अलग से, ठीक है ना, और प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली होनी चाहिए। तो ओवरऑल हमने क्या कहा आपके पास में, सबसे पहला कार्य करना है भूकंपीय क्षेत्र का विभाजन। भूकंपीय क्षेत्र का विभाजन। अब इस विभाजन से हमें पता चलेगा कि सर भारत में किस एरिया में ज्यादा भूकंप, कहां पे कम भूकंप आएंगे आपके पास में। उपरांत भवन निर्माण संहिता, ऐसे जहां ज्यादा भूकंप आते हैं तीव्रता के, वहां पे हम एक बिल्डिंग कोड ही बना दे, भवन निर्माण संहिता बना दे, भवन निर्माण संहिता ही बना दी जाए। तो ये कोड बना दिया कि ऐसे घरों के अंदर, ऐसे एरिया में जहां पे अर्थक्वेक ज्यादा है, भूकंप ज्यादा है, वहां पे घर बनाने के लिए अलग मानदंड होने चाहिए ताकि नुकसान कम से कम हो आपके पास में। तीसरी जो चीज हमने यहाँ पे लिख करके बताई कि सर लोगों को प्रारंभिक चेतावनी पहले से दे दी जाए, प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली विकसित करना चाहिए। अच्छा, इस प्रारंभिक प्रणाली चेतावनी प्रणाली के अंदर हमारे जो इंटर, इंटरनेशनल जैसे इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है वो प्रसारित करता है, है ना। ये एक सिस्टम को बना देना चाहिए आपके पास में कि हम लोग बहुत ही अच्छे से सारे एरिया को जो पहले से ही बता दें कि भैया यहाँ पे भूकंप आ सकता है। भूकंप जागरूकता के लिए जो है अभियान चलाए जा सकते हैं, स्कूली कार्यक्रम हो सकते हैं कि भूकंप से कैसे निपटा जाए उसके बारे में शिक्षा दी जाए स्कूली कार्यक्रम में, सरकार की पहलों के माध्यम से हो सकता है।
स्कूली कार्यक्रम से जागरूकता को बढ़ाया जा सकता है आपके पास में, भवन विनिमय किया जा सकता है आपके पास में, ज़्यादा से ज़्यादा आप डिजास्टर हो चुकी है उसके लिए प्रिपरेशन पहले से करो, रिसर्च और मॉनिटरिंग भी की जा सकती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप अनुसंधान और निगरानी को मजबूत करके भी जो है अर्थक्वेक के प्रभाव से निजात प्राप्त कर सकते हैं। अब ये समझ में आ गया ओवरऑल हमारा चैप्टर क्या था। हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं मित्रों, हमारे चैप्टर का शीर्षक अगर आपको याद है वह था पृथ्वी की आंतरिक संरचना, यस और नो, चैप्टर नंबर सिक्स। अब इस आंतरिक संरचना का महत्व क्या हो सकता है, कोई बताएगा मेरे को? इसका महत्व क्या होगा, इसका इंपॉर्टेंस क्या हो सकता है दोस्तों आपके पास में? इसका जो इंपॉर्टेंस है सबसे पहले आपके पास में कि पृथ्वी को ही समझना, प्लेट टेक्टोनिक्स या भूकंप को समझना, है ना। तो जब भी मैं आंतरिक संरचना को समझता हूं तो यहां पे मैं कई भूवैज्ञानिक घटनाओं की समझ विकसित कर रहा हूं, यस और नो। अर्थक्वेक क्यों आता है, कहां आता है, ज्वालामुखी क्यों आता है, कहां आता है, और भूकंप के अलावा जितनी भी प्लेट टेक्टोनिक गतिविधि है उसकी भी समझ में पैदा कर रहा हूं। इंटरनली अगर मैंने समझ लिया तो संसाधनों का अन्वेषण कर पाता हूं, अन्वेषण किया जा सकता है, मतलब कौन सा रिसोर्स कहाँ है पता लिया जा सकता है। अगर पता लगेगा तो हम पृथ्वी के आंतरिक ऊर्जा को यूज करते हुए, जिसको हम लोग भूतापीय ऊर्जा कहते हैं, कैसी है, भू तापीय ऊर्जा, जियोथर्मल एनर्जी, है ना। हमारे भारत के लद्दाख के पूगा वैली में कहीं न कहीं जो इसके ऊपर काम चल रहा है ऑलरेडी। जलवायु और मौसम के ऊपर थोड़ी सी समझ और पैदा हो सकती है हमारी, जलवायु व मौसम को समझने के लिए हम भारत पृथ्वी की जो है आंतरिक संरचना के ऊपर बेसिकली जो है जानकारी जुटा करके हम बता सकते हैं कि परिवर्तन अगर हमारे पृथ्वी का आंतरिक जो है आपके पास में जितनी भी गैसेज हैं, जितने भी आपके पास में चेंजेस डीगैसिफिकेशन हुए हैं, उससे कैसे हमारा अर्ली का अर्ली अर्थ एटमॉस्फेयर बना होगा। आपदा की भविष्यवाणी कर सकते हो, प्रौद्योगिकी में प्रकृति कर सकते हो, काफ़ी सारी चीज़ें जो है यहाँ से की जा सकती हैं। तो ओवरऑल पृथ्वी के आंतरिक भागों का जो अध्ययन किया है वह कई भूवैज्ञानिक घटनाओं को समझने के लिए, आपदा की भविष्यवाणियों के लिए और उसके शमन के लिए हम कार्य कर सकते हैं और बेहतर से बेहतर कैसे हम संसाधन प्रबंधन करें, है ना, यह इसका महत्व है, यही इसका निष्कर्ष है। और विद दिस बीइंग सेड, ये सब लिखा आप लोगों ने। विद दिस बीइंग सेड दोस्तों <clears throat> आज के लिए इतना ही रहेगा। आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। ये आपका टेलीग्राम हैंडल है, यहाँ पे आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएँगे, ये नाम पे सर्च कर सकते हैं, ये क्यूआर कोड स्कैन भी कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं वापस बहुत ही जल्दी। और हाँ, आ, याद रखना है जो भी आप पढ़ रहे हो वो रिवाइज करके वापस अगली क्लास में आओ। आप अपने कमेंट्स भी पूछ सकते हो। कमेंट पूछने के लिए जे जे सर UPSC कैपिटल में सर्च कीजिए, जे जे सर UPSC ये लिखेंगे, कोई स्पेस नहीं है, सारे कैपिटल लेटर्स हैं। अब अपना क्वेरी भी पूछ पाएँगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। हैंड रिटन क्लास थी, नोट्स बन गए होंगे, पढ़ लो, बैठ लो, रिवाइज कर लो। Wear the smile on the face, confidence in the heart, that will be the great start of the day. Thank you. जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली and God bless you all.